Hello, what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see how to create a registration form using HTML, CSS, Node and MongoDB in Hindi. तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। सबसे पहले गाइस आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करना चाहूँगा मेरे चैनल Thapa Technical पे एंड बताना चाहूँगा गाइस मैंने ऑलरेडी मर्न का जो बैकएंड डेवलपमेंट है that is जो Node JS, Express JS, MongoDB, Mongoose and how to build a RESTful API के ऊपर कंप्लीट वीडियो अपलोड कर चुका हूँ गाइस। अभी तक अगर आपने चेकआउट नहीं किए, आपको जब भी फ्री टाइम मिले जरूर चेकआउट कीजिए। इन सबका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। सो देखिए गाइस आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि I know guys मैं समझ सकता हूँ आप में से बहुतों का ये बहुत रिक्वेस्ट आ रहा था। अभी तक हमने जो कुछ भी बैक एंड में देखा उसको हमने एक बार भी अपने फ्रंट एंड के साथ कनेक्ट नहीं किया एंड अगर हमने कनेक्ट किया भी तो हमने एक बार भी ऐसा नहीं देखा कि अगर यूजर कोई फॉर्म फिल कर रहा है, राइट, जैसे सपोज रजिस्ट्रेशन है and here we have this login form, so basically toggle हो रहा है। तो अगर कल के दिन कोई रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल करना चाहे एंड जहां हम बैक एंड यूज करें as a Node JS and database के लिए MongoDB, तो वो हम कैसे कर सकते हैं गाइस, वो जो एक डाउट है आपके माइंड में वो आज मैं आपको क्लियर करने वाला हूँ। देखिए मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ। सो आप देख सकते हो बेसिकली हमारा रजिस्ट्रेशन का पेज है, ये हमारा होम पेज, ये हमारा रजिस्ट्रेशन पेज। आप डिजाइन का बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा, इसे एक फ्री टेम्पलेट है जो बस दिखाने के लिए कि हाँ इस तरीके से आप स्टैटिक वेबसाइट को ऐड कर सकते हो। हमारा मेन फोकस रहेगा कि रजिस्ट्रेशन फॉर्म कैसे क्रिएट करना है एंड इसमें हमें क्या-क्या करना पड़ेगा जिससे अगर यूजर फॉर्म फिल करता है एंड हम रजिस्टर करेंगे तो वो डेटा हमारे डेटाबेस पे आ जाएगा। तो चलिएगा इसमें आपको बताता हूँ कि आज हम इस वीडियो में क्या देखने वाले एंड इसका सिंपल आंसर है गाइस सब कुछ। जी हाँ गाइस, ये सब कुछ आपको जो कुछ भी दिखाई दे रहा है सब कुछ आज हम इस वीडियो में देखने वाले। तो सबसे पहले गाइस मैं ये सारे फॉर्म फिल कर लेता हूँ। देखिए now age guys 26, password guys मैं क्या कर रहा हूँ 1 2 3 एंड यहाँ पे मैं सिर्फ 1 एंड then 2 लिख रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप रजिस्ट्रेशन करवा रहे हो and password and confirm password both are not matching then guys हम स्टोर नहीं कर सकते। सो अगर मैं रजिस्टर पे क्लिक करता हूँ गाइस आप बहुत क्लियरली देख सकते हो password are not matching. And आज हमारे इस वीडियो का मेन फोकस गाइस ये नहीं कि एरर क्यों इस तरीके से दिखाई दे रहा है, मेन फोकस ये कि हम अपने डेटा को डेटाबेस पे कैसे स्टोर कर सकते हैं using Node JS and MongoDB, ठीक है। अभी दूसरा देखो, अब मैं अगर यहाँ पे वन टू, एक सेकेंड, 1 2 3 एंड यहाँ पे चल के 1 2 3 करता हूँ, रजिस्टर पे क्लिक करता हूँ। सो गाइस अब आप देखोगे हमें एक वैलिडेशन एरर दे रहा है, that is कि अब ये जो ईमेल आईडी है वो मैं सेम ईमेल आईडी ऐड नहीं कर सकता। एंड अगर मैं आपको दिखाऊं यहाँ पे देखिए, सो गाइस आप बहुत क्लियरली देख सकते हो ये जो Vinod at the rate Gmail dot com है वो ऑलरेडी यहाँ पे प्रेजेंट है। देखिए Vinod at the rate Gmail dot com. So guys ये है ना एकदम मौसम कि पहले वो ये चेक करता है कि पासवर्ड are same और not, password match कर रहा है या नहीं। अगर पासवर्ड वाला फील्ड जो है you know अगर वो वैलिडेशन सक्सेस हो जाता है then वो ये चेक करेगा कि हमारे इस फील्ड में जिस पे मैंने you know email ID and phone number एकदम यूनिक रखा ताकि कोई दो लोगों का same email ID and phone number ना हो। That's why guys वो हमें वैलिडेशन एरर दे रहा है। So instead of Gmail I will go with Thapa Vinod, क्योंकि already Vinod at the rate Thapa भी प्रेजेंट है। फोन नंबर में भी गाइस हमें वैलिडेशन एरर आएगा, सो अब मैं यहाँ पे 59 कर देता हूँ। पासवर्ड 1 2 3 Password one two three, so three two one and boom guys, ये देखिए अगर ये सक्सेसफुल हो जाता है देन वो गाइस हमारे डायरेक्ट होम पेज पे आ जाएगा, क्योंकि हमें यही तो करवाना है। वंस रजिस्टर हो जाता है तो आप होम पेज पे भेजिए, एल्स हम उनको लॉगिन पेज पे भी भेज सकते हैं। सो मेन बात अगेन यही है कि वंस सक्सेसफुल हो जाता है तो हम उसे पर्टिकुलर पेज पे कैसे भेज सकते हैं वो भी आपको पता चलने वाला है। यहाँ पे आप देख सकते हो गाइस, अगर आप क्रोम यूज़ करते तो ऑटोमेटिक बोल रहा भाई ये बहुत कच्चा पासवर्ड था, इसको प्लीज़ थोड़ा अपडेट कर दो, you know. लेकिन मेन बात ये गाइस, अब यहाँ पे फिलहाल कितने, सिर्फ दो ही है। दी मोमेंट मैं रिफ्रेश करता हूँ एंड बूम गाइस, ये देखिए हमारा एक और डेटा है। देखिए लास्ट में मैंने नाइन लिखा था, Vinod at the rate Thapa Vinod dot com. So guys कैसा लगा? I know guys आप इसका बहुत ज़्यादा वेट कर रहे थे। सो फाइनली आज वीडियो आ चुका है, वो घड़ी आ चुकी। सो गाइस अब बिना किसी देरी के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। And I really wish, I really hope कि आज के इस वीडियो में आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। अगर नहीं भी हुआ सो गाइस नीचे कमेंट जरूर कीजिए, मैं आपकी जरूर हेल्प करूंगा। गाइस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बताना चाहूँगा, मैं डेली ऐसे ऑसम वीडियोस अपलोड करता रहता हूँ। अभी तक अगर आपने मेरे चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन, एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। ऑलराइट गाइस, अब हम बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसको मैं फिलहाल हटा देता हूँ। एंड आप देख सकते हो गाइस Folder Structure हद से ज़्यादा बड़ा है, तो आज हमें बहुत कुछ करना पड़ेगा। आप प्लीज़ वीडियो को एंड तक जरूर देखिए एंड मैं आपको गारंटी देता हूँ इससे बेटर वीडियो आपको नहीं मिलेगा, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। सो गाइस देखो क्या करो, सिंपली एक न्यू फोल्डर क्रिएट करते पूरा एकदम स्क्रैच से। हाँ मैं यहाँ पे लिख देता हूँ गाइस मन बैक एंड लिख देता हूँ मैं सिंपली, ठीक है, मन बैक एंड लिख देता हूँ सिंपल हमारा, क्योंकि कंप्लीट मन का बैक एंड इसमें यूज हो रहा है, that is a node, express, MongoDB and Mongoose, खाली रिएक्ट छोड़ के, वो भी हम जरूर करेंगे, आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, ठीक है। सो देखो गाइस मैं क्या करता हूँ, मैंने एक न्यू फोल्डर क्रिएट की, मैं आपको बताता हूँ। ऑल राइट, ये ऑलरेडी पहले से डेटा यहाँ पे भी दिखाई दे रहा है हमें। सी एल एस कर देता हूँ, C D dot dot, C D dot dot बाहर चलता हूँ, सी एल एस एक बार जूम कर देता हूँ। सो गाइस Folder Structure हम सबसे पहले देखने वाले, सो आप बहुत ध्यान से देखिए, ठीक है। सो मैंने अपना एक मेन रूट फोल्डर क्रिएट कर लिया है, that is my MERN backend. So मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ C D MERN backend, simply tab press करो तो आ जाता है वो, ठीक है। उसके बाद गाइस इसके अंदर मुझे क्या करना है, सबसे पहले मुझे पैकेज डॉट जेसन फाइल को इनिशियलाइज करना पड़ेगा, क्रिएट करना पड़ेगा, ताकि मेरे इस प्रोजेक्ट में, ये जो मेरा प्रोजेक्ट है इसके अंदर मुझे Express लगने वाला है, MongoDB लगने वाला है, handle bars basically template engines लगने वाले, तो वो सब मुझे इंस्टॉल करना पड़ेगा, right. So N P M and guys एक और चीज़, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैंने already complete back end, RESTful API सब कुछ वीडियो क्रिएट कर चुका हूँ। एंड ये जो एक video complete web development course वाला जो प्रोजेक्ट है, ये वाला वीडियो को जरूर चेकआउट कीजिएगा, क्योंकि इसमें मैंने सब कुछ बताया। एंड इसका गाइस सिक्सटी परसेंट कोड आज हमें यहाँ पे यूज होने वाला है, तो अब आपको पता चल गया होगा ये कितना यूजफुल था ये वीडियो, ठीक है। तो इस वीडियो को भी जरूर देखिएगा। ऑलराइट गाइस, अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। एंड I don't know मैंने कितनी बार बोल दिया होगा, लेकिन चलो ठीक है। तो सबसे पहले मुझे क्या लिखना पड़ेगा गाइस, N P M init ठीक है। एंड मैं यहाँ पे चलूंगा हाइफन वाई, इट मीन्स मुझे बार बार नेक्स्ट नेक्स्ट नहीं करना पड़ेगा, ऑटोमेटिक सब कुछ बन के रेडी। एंड अगर आप मैं आपको दिखाऊं so here we have our package dot JSON file and आप बहुत क्लियरली देख सकते हो कि फिलहाल इस फाइल पे अभी कोई डिपेंडेंसीज नहीं है। इट मीन्स मुझे Express चाहिए, मुझे MongoDB चाहिए, ठीक है। बेसिकली मोंगो तो ऑलरेडी इंस्टॉल है पहले से हमारे सिस्टम में। एंड हाँ, ये भी है कि गाइस ऑलरेडी MongoDB इंस्टॉल होना चाहिए, node इंस्टॉल होना चाहिए आपके सिस्टम में। एंड मैं आशा करता हूँ कि आपने मेरे प्लेलिस्ट को फॉलो किया होगा, ठीक है। तो गाइस अब मुझे वो सारे डिपेंडेंसीज को सिंपली इंस्टॉल करना है। सो कैसे, देखो मैं ऑल राइट यहाँ पे मुझे जाना पड़ेगा N P M, simply N P M I and then express, this is it. And अगर आपको नहीं आइडिया मैंने ये क्या कर दिया अभी के अभी, सो गाइस आपको बहुत बताना चाहूँगा that is express and then अगर आप एन पी एम या एन पी एम Express कुछ भी लिखते हो, so basically node package manager है, इसके अंदर आपके सारे पैकेजेस मिल जाएंगे, आप देख सकते हो express. So simply N P M I express, मैंने बस इतना ही लिखा और कुछ नहीं। सी एल एस, अब मुझे गाइस इसमें मॉन्गूस भी चाहिए, N P M I mongoose, तो इस तरीके से मैंने मॉन्गूस इंस्टॉल कर दी। बेसिकली गाइस ये हमें बहुत हेल्प करेगा node को MongoDB के साथ कनेक्ट करने के लिए। ऑलराइट गाइस, इतना मेरा काम हो गया, सी एल एस कर देता हूँ। नाउ गाइस अगेन मुझे एक टेम्पलेट इंजन चाहिए होगा जो कि होगा मेरा हैंडल बार्स, तो N P M I and then H B S. And guys इस हैंडल बार्स के ऊपर भी मैंने कंप्लीट वीडियो बना चुका अपने playlist you know node and express के ऊपर, तो आप जरूर चेकआउट कीजिएगा। एंड अगर आपको उतना पूरा प्लेलिस्ट चेकआउट करने में समय लगता है तो गाइस ये जो मेरा एक प्रोजेक्ट है complete web development project course, इसको एक बार अगर आप देखोगे आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे, बिलीव मी गाइस, ठीक है। ऑलराइट गाइस, तो हमारे जितने भी you know packages हमें चाहिए तो वो तो हमें मिल चुके हैं। अगर अब मैं आपको दिखाऊं, so here we have our express, handle bars and then our mongoose, simple, ठीक है। इतना मेरा काम हो चुका है। अभी मुझे क्या करना है, अब हमने इतना तो क्रिएट कर ही लिया है, सिंपल, ठीक है। अभी मुझे इसके अंदर फोल्डर्स क्रिएट करने पड़ेंगे। तो गाइस जो मेरा सबसे पहला फोल्डर होगा वो होगा, सिंपली मैं चलता हूँ इस तरीके से C D not C D M K D I R make directory and then source folder में क्रिएट कर रहा हूँ। So here we have our source folder, इसके अंदर मैं चलता हूँ C D S R C, simple, ठीक है। नाउ अगेन इसके अंदर गाइस मुझे एक डेटाबेस के लिए एक फोल्डर क्रिएट करना है ताकि अपना MongoDB का कनेक्शन यूज कर सकूँ। मॉडल्स, हमें मॉडल्स एंड स्कीमा को डिफाइन करना रहता है, तो उसके लिए मैंने एक अलग सा क्रिएट कर लिया, सिंपल, ठीक है। इतना मेरा काम हो चुका, अभी बाकी कुछ नहीं, अभी इतना मैं कर देता हूँ। एंड अब मैं क्या करना चाहूँगा गाइस, इसी के अंदर मुझे एक न्यू फाइल क्रिएट करना पड़ेगा, that is type null forward slash and मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ऐप, ठीक है, डॉट जेस। सो ये मेरा मेन फाइल होगा जिसके अंदर सब कुछ काम हो रहे होंगे। So database models app dot JS, simple, ठीक है। चलो अभी फिलहाल इतना ही रखता हूँ मैं, बाकी हमें कुछ ज़्यादा करना नहीं होगा। एंड हाँ, एंड गाइस अब आप देखोगे कि मेरा जो मेन फाइल है वो मेरा ऐप डॉट जेस है, ठीक है। सो मैं क्या करना चाहूँगा, मुझे इस फाइल को रन करना रहता है, ठीक है। तो वो मैं कैसे रन करता हूँ मैं आपको बताता हूँ। देखिए सबसे पहले अब मुझे इस पर अपना Express को कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा। So it's super duper easy, that is const Express, थोड़ा सा और जूम कर देता हूँ, इतना परफेक्ट रहेगा। We need to require our Express package, so मैं चलता हूँ यहाँ पे and simply Express. Now guys मुझे एक ऐप नाम का कांस्टेंट वेरिएबल क्रिएट करना with the help of Express function. So इसको इस तरीके से, ऑलराइट गाइस परफेक्ट। Now ये जो मेरा ऐप है इसके अंदर गाइस Express के जितने भी मेथड्स, जितने भी प्रॉपर्टीज, सारे पावर आ चुका। मैं इसकी मदद से बहुत कुछ कर सकता हूँ। सपोज एक सेकेंड, ये कहाँ से आ गया, इसको हटाता हूँ। ऐप डॉट गेट, लेट से मेरा होम पेज मुझे विजिट करना है एंड that is simply, अगर आप एक फॉरवर्ड स्लैश या एम्प्टी रखोगे तो भी हो जाएगा, तो एज इट इज रख देता हूँ। सो, यहाँ पे मेरा call back function and already guys हमने इसके ऊपर वीडियो देख चुका है। अगर आपको नहीं आइडिया कि ऐप डॉट गेट क्या चीज़ है देन गाइस आपको वीडियो देखना ही पड़ेगा। ऑलराइट ठीक है। एंड ये वैसे भी बहुत ज़्यादा सिंपल है। गेट मेथड की मदद से मैं ये मेरा रूट होगा एंड यहाँ पे मेरा कॉल बैक फंक्शन होगा that is simply request and then response object. And मैं यहाँ पे जब भी कोई होम पेज पे विजिट करेगा रिस्पॉन्स डॉट सेंड उनको मैं लिख दूंगा, ठीक है। Thapa Technical स्पेलिंग सही लिखना है। चलो this is it, control S save करता हूँ। एंड now guys हमें सर्वर को लिसन तो करवाना पड़ेगा, राइट। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ ऐप डॉट लिसन एंड किस पोर्ट नंबर पे। चलो देखो मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, आप चाहो तो डायरेक्टली, एक सेकेंड, आप चाहो तो गाइस यहाँ पे डायरेक्टली थ्री थाउजेंड लिख सकते हो, it will work perfectly. But problem है कि हमें सिर्फ इसको अपने लोकल डेटाबेस तक ही सीमित नहीं रखना है। मैं चाहता हूँ मेरे इस प्रोजेक्ट को पूरी दुनिया देखे, right. So we need to host our project. तो जब हम होस्ट करेंगे तब हम डायरेक्टली ऐसे मैनुअली थ्री थाउजेंड एट थाउजेंड नहीं दे सकते। सो हमें क्या चाहिए कि हमारा प्रोसेस ऑटोमेटिक एक पोर्ट नंबर जनरेट कर दे ताकि वो उस पर लिसन कर सके। तो मैं देखो क्या करता हूँ, यहाँ पे const port equal to guys हमारे पास प्रोसेस है, ठीक है, इन our node JS के अंदर process dot environment variable E N V, उसके अंदर इस तरीके से port, this is it guys. अब ये जो मैंने लाइन लिखा guys, it will make sure कि हम जहाँ पे भी होस्ट करें उसको एक ऐसा पोर्ट नंबर प्रोवाइड हो कि वो वहाँ पे हमारे प्रोजेक्ट को होस्ट कर सके, बेसिकली वहाँ पे वो रन हो जाए, बस सिंपल। एंड अगर हम अपने डेटाबेस पे कर रहे हैं तो वो थ्री थाउजेंड मैंने यहाँ पे एज अ ऑप्शन रख दिया, इधर ये वाला नहीं तो ये वाला, दोनों में से कोई ना कोई एक होगा ही होगा। अब मैं यहाँ पे थ्री थाउजेंड के बदले लिख दूंगा पोर्ट कॉमा सिंपली। देखो guys it's super duper easy. मैं अब एक सेकंड मुझे वापस कॉल बैक फंक्शन यहाँ पे चलाना पड़ेगा एंड वो कॉल बैक फंक्शन इसलिए ताकि मैं बता सकूँ कि हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, हमारा कनेक्शन सक्सेसफुल हुआ या नहीं। तो simply server is running at port number, ठीक है, आप कुछ भी लिख सकते हो। यहाँ पे मैं चलता हूँ आप पोर्ट नंबर एंड गाइस मैं टेम्पलेट इंजन यूज कर रहा हूँ, that is जो एक्मास्क्रिप्ट ट्वेंटी फिफ्टीन ई एस सिक्स, आप कुछ भी कह सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से हम बहुत ईजिली कर सकते हैं। This is it. अभी मुझे इसको रन करना है, ठीक है। सो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ। ऑलराइट देखो मुझे क्या करना है, सोर्स के बाहर चलना है पहले तो, ठीक है। मैं अपने मेन रूट फोल्डर पे आ चुका हूँ। अब देखो गाइस मैं यहाँ पे एक तरीका है that is node simply and then source forward slash मेरा ये जो भी है ऐप डॉट जेस, ठीक है, ऐप डॉट जेस। अगर मैं करता तो बूम गाइस, अब आप देख सकते हो server is running at port number three thousand. अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, इसकी मुझे कोई नीड नहीं है, मैं यहाँ पे चलता हूँ लोकल होस्ट थ्री थाउजेंड, तो आप देख सकते हो hello from the Thapa technical, and ये वही है जो मैंने यहाँ पे इस तरीके से रेस्पॉन्स भेजा है। लेकिन गाइस इसमें प्रॉब्लम है कि मुझे अब बार बार ये लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे, ताकि मुझे बार बार लिखना ना पड़े, आई मीन इसको रन ना करना पड़े, हम यूज़ करेंगे node मॉन को, जो हमने ऑलरेडी देख चुका अगेन वो भी, ठीक है। It's simple, N P M I node mon, बात खत्म, अगर आपने इंस्टॉल नहीं किया है तो, ठीक है। लेकिन मैंने तो ऑलरेडी इंस्टॉल कर चुका है इसको, तो मैं क्या करता हूँ, पैकेज डॉट जेसन पे मुझे आना है, कॉमा, इस तरीके से गाइस आप हम एक न्यू स्क्रिप्ट ऐड करने जा रहे हैं। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ डेवलपर डिपेंडेंसीज node मॉन, ठीक है। मैं यहाँ पे लिखता हूँ node mon simply source forward slash app dot J S, this is it, मेरा काम खत्म। मैं अब यहाँ पे चलता हूँ, इसको मैं क्लोज करता हूँ, सी एल एस करता हूँ। एंड जब भी आप इस तरीके से स्क्रिप्ट के अंदर you know add करते हो कुछ न्यू की वैल्यू पेयर वाली जो प्रॉपर्टी है ये, अगर उसको रन करना हो ना तो N P M run and उसके बाद आप यहाँ पे चाहे तो टेस्ट या डेब, इस तरीके से आपको इसको करना रहता है। एंड बूम गाइस, अब आप देख सकते हो कि मेरा ये बहुत अच्छे से रन हो रहा है। अब मुझे कुछ टेंशन नहीं लेना। अब जब जब मैं चेंज करूंगा, मैं अब दिखा देता हूँ एक बार। तो मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ Thapa Technical, आ, देखो गाइस मैं वापस कंट्रोल एस सेव करता हूँ, देखो अब ऑटोमेटिक होने वाला है, मुझे अब टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। सो मेरा इतना काम हो चुका है, दिस इज इट. अभी मुझे क्या करना है, अब मुझे अपने डेटाबेस पे चलना है। इसके अंदर न्यू फाइल करता हूँ, यहाँ पे गाइस मैं नाम लिख देता हूँ कॉन, एक सेकेंड, कॉन डॉट जे एस। अब मुझे अपने डेटाबेस के साथ कनेक्ट करना है अपने इस Express एप्लीकेशन को, ठीक है। सो कैसे होगा देखो guys, it's again super duper easy, that is simply const mongoose equal to require mongoose करना है आपको सिंपली यहाँ पे, and that is your mongoose, इतना सिंपल। एंड गाइस इसके अंदर वी हैव अ मेथड जिसका नाम है कनेक्ट, उसकी मदद से हम बहुत इजीली कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। सो मैं चलता हूँ कनेक्ट, इसके अंदर अब देखो गाइस हमें क्या करना है, हमें सबसे पहले तो अपना ये जो आप कह सकते हो MongoDB जो कॉम्पास है, एल्स अगर आपके पास MongoDB कॉम्पास नहीं है तो आप, आप CMD पे आ सकते हो। एंड आई रियली होप कि आपने ऑलरेडी मोंगो इंस्टॉल कर चुका। अगर आपने नहीं किया तो मेरे MongoDB प्लेलिस्ट को जरूर विजिट कीजिएगा। आप सिंपली मोंगो लिखोगे तो गाइस आपका सर्वर रन हो चुका होता है, ठीक है। सिंपली इसको कंट्रोल सी कर देता हूँ, इस तरीके से भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। एल्स मैं क्या करता हूँ, इसको कंप्लीटली डिलीट, नॉट डिलीट, मैंने उसको you know close कर दिया। वापस यहाँ पे मैं चलता हूँ कॉम्पास, ये देखो MongoDB कॉम्पास कुछ ऐसा दिखता है। सिंपली ओपन पे क्लिक करूंगा, आप देख सकते हो प्लगइन्स जो हो रहे हैं ना यहाँ पे, वो बेसिकली लोड हो रहा है। एंड द मोमेंट ये प्लगइन्स लोड हो जाता है तब गाइस आप देख सकते हो लोकल होस्ट कॉलन 27017, ठीक है। ये बेसिकली ये हमारा मेन लोकल होस्ट है एंड ये पोर्ट नंबर बाय डिफॉल्ट है, हमें इसी को ही कनेक्ट करना है। तो देखो कैसे, यहाँ पे आपको डबल कोट्स लिखना है, आपको लिखना पड़ेगा इस तरीके से Mongo D B colon forward slash forward slash, अभी मैंने आपको दिखाया था, सिंपली आपको लिखना पड़ेगा इस तरीके से और लोकल होस्ट, स्पेलिंग से लिखना है, colon 27017। This is it guys. Now after the forward slash finally वो घड़ी आ चुकी कि आप ये जो आप रजिस्ट्रेशन फॉर्म हम क्रिएट कर रहे हैं, राइट, ये जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म हम क्रिएट कर रहे हैं, इसका डेटाबेस का नाम आप क्या रखना चाहोगे, तो वो डेटाबेस का नाम अब हम यहाँ पे ऐड करने वाले। मैं यहाँ पे चलता हूँ, मैं लिख देता हूँ सिंपली गाइस क्या नाम दूँ इसको मैं, ठीक है, यूट्यूब एम्प्लॉय, आप कुछ भी दे सकते हो, यूट्यूब एम्प्लॉय दे देता हूँ, यूट्यूब रजिस्ट्रेशन दे देता हूँ यार मैं, simple YouTube registration, and I think मैंने बहुत ही बड़ा नाम दे दिया, but it's fine. YouTube registration spelling सही होना चाहिए बस, दिस इज इट। अब मैं क्या करता हूँ, इसको हटाता हूँ यहाँ से पहले। अब देखो गाइस मुझे क्या करना पड़ेगा, एक comma and then curly braces, because अब मुझे डेप्रिकेशन वार्निंग मिलने वाला तो मैं नहीं चाहता वो मुझे मिले। सो ये जो यूज फाइंड एंड मॉडिफाई है गाइस, ये तो मैं आपको बाद में बताऊंगा, ये हमें अभी नहीं चाहिए फिलहाल। लेकिन मैं यहाँ पे चलता हूँ न्यू यूआरएल पार्सर, इसको मुझे ट्रू करना है, ठीक है। मैं अगेन चलता हूँ यूज यूनिफाइड टॉपोलॉजी, इसको भी मैं ट्रू कर देता हूँ। एंड एक और रह गया है that is simply use simply create index and true, this is it guys. अभी फिलहाल आपको इतना ही रखना है एंड दिस इज इट, ठीक है। ये बेसिकली हमें डेप्रिकेशन वार्निंग्स ना आए उसके लिए हमें ये लिखना रहता है, ठीक है। एक और चीज़ अभी रह गया वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, क्योंकि वो बेसिकली जब हम अपडेट में बेसिकली जब हम पैच या पुट HTTP request या बॉब को जब हम कॉल करते तब हमें उसकी नीड पड़ती, फिलहाल अभी हमें उसकी नीड नहीं है। लेकिन इतना है आपको याद रखना कि ये जो कनेक्ट मेथड है बेसिकली ये हमें एक प्रॉमिस रिटर्न कर रहा है, इट मीन्स फ्यूचर में हमें ये डेटा देने वाला है। सो मैं इस तरीके से उसको गेट कर सकता हूँ। देन ठीक है, अगेन कर्ली ब्रेसेस, यहाँ पे मैं कॉल बैक फंक्शन यूज कर रहा हूँ। सिंपली मैं यहाँ पे सिंपली इस तरीके से लिख सकता हूँ, मालूम है क्या, लॉग में मैं चलूंगा अगेन सेम वही कनेक्शन सक्सेसफुल, मैं मतलब बहुत ईजिली इस तरीके से लिख सकता हूँ। And if there is no connection, कुछ एरर हो गया, बेसिकली अगर प्रॉमिस फुलफिल्ड हो जाता है तो ये डेटा, अगर प्रॉमिस रिजेक्ट हो गया, सिर्फ दो ही तो है ना, अगर आप अपने दोस्त को प्रॉमिस करोगे या तो आप उसको निभाओगे या तो तोड़ दोगे, सेम ये प्रॉमिस फुलफिल्ड या तो रिजेक्ट, सिंपल, ठीक है। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड इसका एक अलग सा तरीका है बेसिकली ये फैट एरो फंक्शन, यहाँ पे हम एक ई या इवेंट, आप कुछ भी नॉट इवेंट सॉरी, हम यहाँ पे एरर को गेट कर सकते हैं, ठीक है। एंड मैं वही करूँगा, सिंपली कंसोल डॉट लॉग में चलता हूँ यहाँ पे इस तरीके से एंड उस सिर्फ उस ई को मैं पास कर सकता हूँ, नहीं तो मैं क्या कर सकता हूँ यहाँ पे मैं अपना खुद का भी एरर पास कर सकता हूँ, दैट इज नो कनेक्शन, मतलब कनेक्शन सक्सेसफुल नहीं हुआ। दिस इज इट, सिंपल, ठीक है। सो गाइस मैंने अपने Express एप्लीकेशन को MongoDB के साथ कनेक्ट कर लिया है एंड मैंने अपना डेटाबेस भी यहाँ पे क्रिएट कर लिया, ठीक है, दैट इज यूट्यूब रजिस्ट्रेशन. अभी मुझे क्या करना है, ये जो मेरा फाइल है उसको मुझे यहाँ पे इंक्लूड करना है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ इस तरीके से गाइस, बहुत इजीली रिक्वायर कर सकता हूँ, रिक्वायर डबल कॉलन या single colon dot forward slash के अंदर डेटाबेस फॉरवर्ड स्लैश के अंदर connection, this is it. Control S save करता हूँ, बट अब आप यहाँ पे देखोगे बूम गाइस, ये देखिए कनेक्शन सक्सेसफुल, इट मीन्स मैंने अपने डेटाबेस के साथ परफेक्टली कनेक्शन सक्सेसफुल क्रिएट कर लिया है। सो गाइस मेरा पोर्ट नंबर एकदम 3000 पे मेरा सर्वर रनिंग कर रहा है। हमने हमारा एक सेकेंड स्पेलिंग रॉन्ग है लेकिन दी मोमेंट सेव करता हूँ देखो अब कनेक्शन, एक सेकेंड फिर से जीरो लिख दिया, अब connection successful. So guys database and हमारा Express एकदम रेडी हो चुका है। अब हमें चाहिए ये फॉर्म कहाँ से लेके आए हम, राइट। तो देखिए इट्स सुपर डुपर ईजी, मैं यहाँ पे चलता हूँ। अब मुझे क्या करना है, देखो मुझे ठीक मेरा जो मेन ये जो मन बैकएंड है, ठीक है, अभी जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले एकदम स्टार्टिंग में दिखाया था एम के डी आई आर, आप नहीं तो सिंपली वहाँ पे क्लिक करके न्यू फोल्डर, आपको पब्लिक नाम का एक फोल्डर क्रिएट करना पड़ेगा एंड पब्लिक ही उसको आपको नाम देना है, सिंपल, ठीक है, सिंपल। इसके अंदर मैं चलता हूँ एक न्यू फाइल क्रिएट कर लेता हूँ, that is index dot H T M L, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ simply H T M L and this is it, मैं यहाँ पे चलता हूँ एच वन था स्पेलिंग टेक्निकल, हाँ टेक्निकल, चलो ठीक है, इतना मैं लिख देता हूँ, कंट्रोल एस सेव। अब मैं ये चाहूँगा कि गाइस ये जो मेरा फाइल है, बेसिकली जो मेरा पेज है वो रन हो जाए, सिंपल। मैं बस इतना चाहूँगा। अभी मैं यहाँ पे जो हेलो फ्रॉम Thapa Technical है मैं वो नहीं चाहूँगा, मुझे मेरा index dot H T M L का ये जो फाइल है मैं चाहता हूँ कि वो रन हो जाए। मैं बहुत ईजिली कर सकता हूँ, देखो कैसे। ये जो पार्ट है, ठीक है, इससे ठीक ऊपर मुझे जाना है, you know यहाँ पे बस मुझे वन लाइन ऑफ कोड लिखना, that is const नहीं ऐप डॉट यूज। अब आपको अपने Express एप्लीकेशन को ये बोलना है कि मैंने एक static you know folder create कर लिया है, मुझे उसको यूज़ करना है, सिंपल। सो, मैंने Express एप्लीकेशन को बोला क्या मैं यूज़ कर सकता हूँ, Express के अंदर मैंने एक स्टैटिक करके एक फोल्डर क्रिएट कर चुका है, दिस इज इट. मुझे उस फोल्डर का पाथ यहाँ पे डिफाइन करना है एंड मैं बहुत ईजिली कर सकता हूँ, एंड that is simply, ठीक, इसके नीचे आता हूँ, देखो कैसे कॉन्स्ट, ठीक है गाइस। ये जो कुछ पार्ट है मैं बताना चाहूँगा, मैंने ऑलरेडी यहाँ पे बता चुका है इस वाले वीडियो में, कंप्लीट वेब डेवलपमेंट वाले वीडियो, इसलिए मैंने कहा इसका 60% तो अभी आपको यहाँ पे लगने ही वाला है। तो ये सब मैंने यहाँ पे आपको बताया था ये क्या है क्या नहीं है, एंड प्लेलिस्ट पे भी हमने इसको चेक कर चुका है, क्योंकि मैं थोड़ा जल्दी जरूर बता रहा हूँ क्योंकि हमारा आज मेन फोकस ये रहेगा कि रजिस्ट्रेशन फॉर्म का डेटा को कैसे हम गेट करें एंड डेटाबेस पे स्टोर करें, ना कि ये सब कि ये कैसे बन रहा है, क्योंकि हमने ऑलरेडी देख चुका है, यही तो है वो वीडियो, ये हमने ऑलरेडी देख चुका है ये सब तो है कि नहीं। फिर भी आपको बिल्कुल डाउट ना हो, ये वीडियो एकदम परफेक्ट रहे एंड यूट्यूब में बेस्ट रहे, उसके लिए मैं ये सब कर रहा हूँ सिंपली, ठीक है। सो कॉन्स्ट देखो बहुत ईजिली मैं कर सकता हूँ and that is static path dot join. आप देख सकते हो गाइस मुझे you know uh, वो ऑटोमेटिक जो एक सजेशन आता है वो नहीं आ रहा है, because ये जो पाथ है ये भी एक इनबिल्ट मॉड्यूल है node के अंदर, सो मुझे इसको भी रिक्वायर करना पड़ेगा। So const path equal to required, मैं चलता हूँ एंड यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इस तरीके से पाथ, सिंपल, ठीक है। एक सेकेंड, यहाँ पे ये रेड क्यों दिखा रहा है, ऑल राइट गाइस स्पेलिंग रॉन्ग है, that's why, control S से परफेक्ट। नाउ अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ डॉट एंड बूम गाइस मुझे अब ज्वाइन आई। मैं यहाँ पे चलता हूँ underscore underscore dot name, basically ये हमारा मॉड्यूल रैपर फंक्शन है node के अंदर। बेसिकली हमें ये क्या कर रहा होता है, मैं यहाँ पे चलता हूँ एक बार, फिलहाल के लिए इसको मैं कमेंट ही कर देता हूँ, इसको भी मुझे कमेंट करना पड़ेगा एल्स मुझे एरर आएगा वहाँ पे लॉग, ठीक है। ये जो कुछ मैंने अभी जस्ट लिखा है इसको कॉपी करता हूँ, आप लोगों के लिए पेस्ट करता हूँ। अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड दिस इज इट, आप बहुत क्लियरली देख सकते हो ई मेरा मेन ड्राइव है, Node JS, Olympic API, क्योंकि हम मैंने आपको एपीआई के ऊपर भी वीडियो बना के दिखाया था कंप्लीट वाला, याद है राइट। उसके अंदर मैंने एक फोल्डर क्रिएट किया मन बैकएंड एंड देन सोर्स. मुझे क्या चाहिए, मन बैकएंड के अंदर मुझे चाहिए ये वाला पब्लिक, तो मैं बहुत ईजिली कर सकता हूँ। देखो यहाँ पे मुझे क्या करना है, एक कॉमा देना है, you know double quotes देनी है एंड then dot dot लिखना है। This is it. अब मैं मन बैक एंड में आ गया, you know एक फॉरवर्ड स्लैश देना है एंड मुझे अब यहाँ पे पब्लिक लिख देना है, कंट्रोल एस सेव। अब मेरे को परफेक्ट वो कोड मिल रहा है, आई मीन वो पाथ मिल रहा है जो मुझे चाहिए था मेरे स्टैटिक वाले के लिए। सिंपल इसको मैं हटाता हूँ, तो मुझे इसको कॉपी करनी है, यहाँ पे मुझे इसको पेस्ट करनी है इस तरीके से। ऑल राइट, सब कुछ परफेक्ट है। अब ये कंसोल वाला पार्ट हटा देता हूँ, इसको मैं अनकमेंट कर देता हूँ, यहाँ से इसको मैं क्लोज कर देता हूँ और ये जो मेरा पाथ है उसको मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ। This is it, इतना सिंपल। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, boom guys, Thapa technical मन बैक एंड, एंड ये कहाँ से मिल रहा है, वो मुझे यहाँ से मिल रहा है। सो, कितनी ईजिली आप स्टैटिक वेबसाइट को गाइस होस्ट कर सकते हैं। एंड एंड स्टैटिक वाला पार्ट तो देखो गाइस कंप्लीट भी हो गया, इतना ईजी था ये, है कि नहीं। एक सेकेंड, चलो ठीक है। अभी मुझे क्या करना है गाइस, मुझे सिर्फ इतना नहीं चाहिए, मुझे बेसिकली क्या करना रहेगा कि मुझे पब्लिक के अंदर खाली CSS का जो कोड है वो ऐड करना है, you know, इसलिए मैंने ये क्रिएट की थी। So new folder C S S, new file style dot C S S, perfect. देखो ये क्या एक एच वन है, कॉपी एच वन, मैं यहाँ पे सिंपली इस तरीके से जाके इसका जो कलर है वो रेड कर सकता हूँ, कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ। मुझे उसको यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा तभी तो मैं इसको यूज़ कर सकूँगा। सो लिंक में मुझे CSS का चाहिए एंड यहाँ पे मुझे C S S forward slash style dot C S S, इतना ईजी। दी मोमेंट मैं रिफ्रेश करता हूँ, बूम, इट मीन्स कि अब मैं अपने इस प्रोजेक्ट के अंदर कंप्लीट जो मेरा स्टैटिक वेबसाइट जब हम करते थे पहले, तो वो यहाँ पे ऐड हो चुका है। एंड पब्लिक फोल्डर के अंदर मैं जो कुछ भी, अगर आपके पास अपना खुद का एक स्टैटिक वेबसाइट है, अगर उसका सोर्स कोड है जिसमें आपने सिर्फ H T M L, C S S, JavaScript या बूटस्ट्रैप, इवन बूटस्ट्रैप भी अगर यूज़ किया, सिर्फ यहाँ पे लाके रख दीजिए पब्लिक फोल्डर के अंदर। app.js में बस इतना आपको लिखना है, express डॉट स्टैटिक एंड उस पब्लिक फोल्डर का आपको पाथ देना है एंड आपका वेबसाइट, you know, आप कह सकते हो कि मैंने Node JS की मदद से वेबसाइट क्रिएट कर लिया एज अ बैकएंड। मतलब इतना ईजी है स्टैटिक वाला, है कि नहीं। चलो ठीक है, ये जो index dot H T M L है इसकी मुझे कोई नीड नहीं है, इसको मैं डिलीट करने वाला हूँ क्योंकि हम जो कुछ करने वाले pure Node JS as a backend करने वाले, राइट, उसको मैं हटा देता हूँ। अभी मुझे क्या करना है, इसको एज इट इज़ रखना है। अब देखो गाइस मैं क्या करता हूँ, मैं पहले तो इसको एज इट इज़ रखता हूँ, पब्लिक फोल्डर को साइड कर देता हूँ, डेटाबेस को मैंने साइड कर दी। अब देखिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसको भी मैं क्लोज कर रहा हूँ। मन पे मैं चलूँगा, मेरा जो मेन रूट फोल्डर है एक न्यू फोल्डर क्रिएट करूंगा जिसका नाम होगा गाइस व्यूज़, ठीक है। ये आपको मेक श्योर करना है कि अगर आपको टेम्पलेट इंजन यूज़ करना है तो आपको अपना फोल्डर का नाम व्यूज़ रखना ही पड़ेगा, ठीक है। मैं क्या करता हूँ, इसके अंदर एक न्यू फाइल क्रिएट करता हूँ, सेम वही इंडेक्स वाला, लेकिन अब मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा एच बी S. अब आपको पता चल गया होगा गाइस, बेसिकली हैंडल बार्स ये टेम्पलेट इंजन यूज कर रहा हूँ मैं, you know. एंड गाइस ये भी HTML ही है। अगर जो अभी थोड़ी देर पहले मैंने जो index dot H T M L में लिखा था पब्लिक फोल्डर के अंदर, नहीं, मुझे एज अ Node JS भी उस पर यूज़ करना है, तो उसके लिए मुझे डॉट HTML से थोड़ा और बेटर चाहिए। That's why we have our template engine, जिसको अब मैंने लिख दी index dot H B S. आपने पग सुना होगा, आपने ई जे एस सुना होगा। Here we have handle bars H B S, simple. And moustache का आपको यहाँ पे उसका जो है आइकन दिखाई दे रहा है, ठीक है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, सिंपल। अभी मुझे क्या करना है, देखो यहाँ पे सेम वही चीज़ कर सकता हूँ मैं, एच वन ये लिखा था Thapa Technical मन बैकएंड, कॉपी करता हूँ, कंट्रोल एस सेव करता हूँ। अभी देखो गाइस, अगर मैं यहाँ पे, अभी अगर मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ, so hello from Thapa technical, लेकिन मैंने तो ये नहीं लिखा, मैं तो चाहता था कि Thapa Technical मन बैकएंड आए, राइट, बट हमें क्या आ रहा है, hello from Thapa technical. And उसका रीज़न ये है, अगर मैं सोर्स पे चलता हूँ, आई I मीन mean, एक काम करता हूँ, यहाँ पे बहुत देखो कनेक्शन तो कंप्लीट हो चुका है, पैकेज डॉट जेसन कंप्लीट हो चुका है, इसकी अभी फिलहाल मुझे नीड नहीं है, इसको मुझे एज इट इज रखना है। And here we have app dot JS. देखो Express कैसे काम कर रहा होता है बताने से कि अगर मैं Express डॉट स्टैटिक सबसे टॉप पे लिख रहा हूँ तो वो ये चेक करेगा कि index dot H T M L का फाइल है या नहीं। अगर होता तो वो पब्लिक के अंदर index dot H T M L में मैं जो कुछ भी लिखता वो यहाँ पे शो हो जाता। फिलहाल मैंने उसको डिलीट कर दी, तो उसने क्या किया, इस लाइन को पास कर दिया। उसके बाद इसने ये चेक किया कि उसके बाद क्या है। अगेन ये जो है ये भी आपका इंडेक्स को ही you know मेंशन कर रहा होता है, you know. सो ये अगर आप ये लिखो ना लिखो, ये आपका बाय डिफॉल्ट इंडेक्स पेज ही रहता है। तो उसने hello from the Thapa technical मुझे ये वाला आउटपुट दे दिया, you know. सो यहाँ से मुझे वो डेटा मिल रहा है। लेकिन अब मुझे अपने Express एप्लीकेशन को ये बताना पड़ेगा, चलो ठीक है, ये तो एक मैंने, आप कह सकते हो ये एक बैकअप है, कल के दिन अगर कुछ रॉन्ग हो गया यहाँ पे मेरे व्यूज़ या टेम्पलेट इंजन के साथ, तब मेरा ये जो बैकअप वाला कोड है यहाँ पे मैं दिखा सकता हूँ कि there is some technical error या सर्वर इज डाउन, कुछ भी हो। लेकिन मुझे फिलहाल अभी ये चाहिए, अगर मैं अपना मेन लोकल होस्ट 3000 लिखता हूँ तो मेरा जो बाय डिफॉल्ट इंडेक्स वाला जो पेज है वो ये होना चाहिए। तो कैसे होगा, देखो गाइस, इट्स अगेन बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, ठीक है। आपको बस उसके लिए करना ये है कि अब आपको अगेन अपने Express एप्लीकेशन को ये बताना पड़ेगा, जैसे पहले आप स्टैटिक यूज़ कर रहे थे, यहाँ पे आपको आना है ऐप डॉट यूज, अब मुझे व्यूज यूज करना है, सिंपल। एंड यूज करना है मतलब बोलने से यूज नहीं लिखना, तो मुझे बेसिकली अब मुझे सेट करना पड़ेगा अपने इस व्यू इंजन को, ठीक है। ये व्यू इंजन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ इस तरीके से, देखो मैं क्या लिखता हूँ, व्यू इंजन, एंड अब मुझे अपने Express एप्लीकेशन को ये बताना पड़ेगा कि मैं हैंडल बार यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। तो मेरा जो बाय डिफॉल्ट जो व्यू इंजन होगा वो होगा मेरा हैंडल बार, सिंपल। आपको इस तरीके से एच बी एस लिख देना एंड आपका काम हो जाएगा। एंड गाइस इसको भी मेक श्योर करो इस तरीके से आप कोट्स के अंदर लिख रहे हो, सिंपल, ठीक है।
This is it, इतना मेरा काम हो गया है। अब मुझे ये है कि मुझे अगर ये index dot S B S वाला by default local host three thousand लिखने पे दिखना चाहिए, तो उसके लिए पता है मैं क्या करूँगा, नाउ इंस्टेड ऑफ ये जो रेस्पॉन्स डॉट सेंड है, बस इसके बदले मुझे रेस्पॉन्स डॉट रेंडर लिखना पड़ेगा। एंड ये जो hello from the Thapa technical वाला जो पार्ट है, इसके बदले रेस्पॉन्स डॉट रेंडर, मतलब अब आपको किस फाइल को रेंडर करना है, हमें index dot H B S को, सो मैं इंडेक्स लिख दूंगा, दिस इज इट। तो ये लिखने का मेरा मतलब ये है कि मैं चाहूँगा कि मेरा ये जो index dot H B S वाला जो फाइल है वो रेंडर हो जाए, बेसिकली वो दिखा दिया जाए। तो guys simply control S save करना है एंड ऑलरेडी हमने सेट कर दिया अपने व्यू इंजन को, दैट इज एच बी एस, तो ये बहुत इजीली वर्क करेगा। So three two one and boom guys, ये देखिए Thapa technical मन बैक एंड। नाउ अब मेरा जो बाय डिफॉल्ट पहले पब्लिक के अंदर इंडेक्स वाला था, उसके बाद जो ये ऐप के अंदर था वो सब जा चुका, अब मेरा by default index dot H B S आ चुका है, ठीक है। सो गाइस मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, दैट इज़ कि ये जो स्टैटिक वाला पार्ट है वो हम नहीं देखने वाले, ठीक है। आई I mean mean, ये वाला पार्ट मैं आपको बताना चाह रहा था एंड दैट इज़ एक सेकेंड, ये ऑल राइट गाइस, अब मैं आपको चाह के भी नहीं दिखा सकता क्योंकि दोनों मेरे सेम लोकल होस्ट पे वर्क कर रहा है। एंड हाँ, एक काम मैं जरूर कर सकता हूँ कि इंस्टेड ऑफ थ्री थाउजेंड इसको अगर मैं एट थाउजेंड पे कर दूँ तो वो काम हो जाएगा, लेकिन गाइस अब मुझे वापस उस फाइल को भी रन करना पड़ेगा, वो मैं नहीं करना चाहता अभी, ठीक है। तो देखो अभी मैं क्या करता हूँ, इन Node JS गाइस सिर्फ इतने से काम नहीं चलता। अब लेट्स इमेजिन मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, व्यूज पे वापस, ठीक है, right click, new file, let's say login का एक मैं न्यू फाइल क्रिएट कर लेता हूँ। So login dot H B S, ठीक है। वापस मैं चलता हूँ, एक न्यू फाइल क्रिएट करता हूँ, लेट्स गो विथ रजिस्टर वाला। सो रजिस्टर, एक काम करता हूँ, रजिस्टर ही रख देते, चलो ठीक है, register dot H B S, ठीक है। अभी लेट से इन तीनों में गाइस हमारा नैव बार एकदम कॉमन है, ठीक है। तो वो जो एक कॉमन वाला जो कोड रहता है ना, उसको मुझे तीनों में बार बार ना लिखना पड़े। For that we have a partials in node JS, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, ये जो मेरा व्यूज जो फोल्डर है इसको गाइस मैं रीनेम करके यहाँ पे मैं इस तरीके से लिख देता हूँ टेम्पलेट्स, टेम्पलेट्स, ठीक है। मैंने टेम्पलेट्स बना दी। इसके अंदर अब मैं दो न्यू फोल्डर क्रिएट करने जा रहा हूँ, दैट इज अगेन आपका व्यूज एंड यहाँ पे एक और न्यू फोल्डर होगा that is your partials and इसका नाम ये पार्शियल्स ही होना चाहिए। सो गाइस अभी ये इंडेक्स को मैंने you know इस तरीके से बेसिकली जो भी मेरा कोड है मैं अब इसको इस तरीके से व्यूज फोल्डर के अंदर मूव कर रहा हूँ। दिस इज इट. अगर आप ध्यान से देखोगे तो आप टेम्पलेट्स के अंदर पार्शियल्स एंड व्यूज है एंड व्यूज के अंदर हमारा जो पहले कोड था वो एज इट इज है, ठीक है। अभी मैं पार्शियल्स पे चलता हूँ, एक न्यू फाइल क्रिएट करता हूँ, let's go with navbar dot H B S C लिखना पड़ेगा अगेन आपको यहाँ पे, ठीक है। एंड लेट्स से गाइस यहाँ पे मेरे पास नेव बार के कुछ कोड होंगे, मैं यहाँ पे सिंपली लिख देता हूँ let's go with H one again nav bar वाला कोड, ठीक है। <laughs> मैं, मैं कुछ भी लिख सकता हूँ नेव बार का कोड, ठीक है। कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ। सेम ये पीस ऑफ कोड को मैं अगर यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है। अब लेट्स से कि मुझे इस कोड को मुझे इंडेक्स पे भी चाहिए, लॉगिन पे भी चाहिए, रजिस्टर पे भी चाहिए, ठीक है। तो मैं क्या पता क्या करूँगा, सिंपली अगर आप पार्सल्स यूज़ करते हो एंड अगर आपको इसको गेट करना है तो गाइस सिंपली आपको two times curly braces एंड then आपको ग्रेटर देन का साइन देना है एंड आपको सिंपली उस फाइल का नाम लिख देना है nav bar, this is it. इतना सिंपल है ये। कंट्रोल एस सेव, ठीक है। ये जो नेव बार है बस इस तरीके से आपको लिख देना है। एंड ये जो double curly braces you know and then ये जो साइन है ऑपरेटर है ग्रेटर देन का, ये कैसे बाय डिफॉल्ट उन्होंने वैसे बना दिया है। अगर आप पी एच पी यूज़ करते हो तो आप कुछ इस तरीके से लिखते हो ना, P H P and then इस तरीके से आप उसको क्लोज कर देते हो। तो हम ये क्यों लिखते हैं, ये भाई पी एच पी वाले ने रूल बनाया कि इस तरीके से आप अपने बैक एंड का कोड यूज़ करो। एंड अगर आपको ये जो पार्ट है पी एच पी में अगर आपने बहुत किया तो आप इस तरीके से इंक्लूड यूज़ करते थे, तो वो जो इंक्लूड वाला काम वो ये यहाँ पे कर रहा है फिलहाल अभी, ठीक है। इस तरीके से नेव बार मैंने यूज़ की। अब देखो गाइस, अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, एक सेकेंड यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ गाइस, मुझे एरर आ रहा है, ये बता रहा है fail to look up view index. And वो इसलिए क्योंकि पहले जो मेरा व्यूज़ था वो नॉर्मल मेरे मन बैक एंड जो मेरा रूट फोल्डर है उसके अंदर था, बट now मेरा ये जो व्यूज़ करके जो मेरा फोल्डर है वो टेम्पलेट्स नाम के फोल्डर के अंदर है, ठीक है। तो मुझे अगेन अपने हमारा जो मेन Express एप्लीकेशन है उसको बताना पड़ेगा ना, तो मैं क्या करता हूँ अगेन इसको मैं करता हूँ कॉपी, ठीक है। यहाँ पे मैं चलता हूँ पेस्ट, इंस्टीड ऑफ स्टैटिक मैं यहाँ पे जाके लिख देता हूँ इस तरीके से views path. And basically views से बेटर रहेगा अगर मैं सिंपली लिख दूँ टेम्पलेट का पाथ, सो टेम्पलेट्स, ठीक है। And instead of public I have to go with a template, ठीक है। एंड then forward slash मुझे व्यूज़ जाना पड़ेगा इस तरीके से, ठीक है। अभी मेरा जो पहले व्यूज़ था वो मैंने पाथ पहले डिफाइन नहीं किया क्योंकि Express उसको ऑटोमेटिक you know गेट कर रहा था, लेकिन अब वो टेम्पलेट्स नाम के फोल्डर के अंदर है। तो इस तरीके से गाइस मैंने इसको गेट की, ये जो मेरा पार्ट है इसको मैं कॉपी करता हूँ। देखो अब बहुत ध्यान से सुनो आप, मैं क्या करने वाला हूँ। देखो पहले तो सिंपल था, बट अब मुझे अपने Express को ये बताना है कि अब मेरा जो व्यूज़ है वो चेंज हो चुका है, उसका नाम कुछ और है, अभी उसका पाथ कुछ और है, तो वो मुझे अपने Express को बताना है। सो मैं कैसे बताऊंगा, देखो गाइस अगेन इट्स सिंपल, ठीक है। मैं सिंपली लिख दूंगा ऐप डॉट सेट, ठीक है। मेरा ये जो व्यूज़ था पहले व्यूज़ नाम का जो फोल्डर था, अब वो मेरा ये वाला फोल्डर बन चुका है, दिस इज इट. पहले जो व्यूज़ था अब वो ये हो चुका है। तो हम Express एप्लीकेशन को ये बोल रहे हैं instead of looking for views नाम का फोल्डर, अब इस रूट को, को एक बार विजिट करना एंड वहाँ पे जो आपको मिलता है उस पर आपको जाके रन करवा देना है। एंड क्योंकि अगर वो इस पे जाएगा तो उसको अगेन टेम्पलेट्स के अंदर व्यूज़ वाला ही फोल्डर मिलने वाला है। तो गाइस अब सब कुछ ठीक हो चुका है, लेकिन एक एरर आएगा एंड वो एरर अब ये है कि ये जो आप देख सकते हो इसने बताया कि नहीं, the particular navbar could not be found, sorry not particular, the partial navbar. ये देखो गाइस ये खुद बता रहा पार्शियल्स, मैं आपको तब से बोल रहा था we have a partials file, तो बोल रहा है कि ये जो पार्शियल्स नेवबार जो है ना वो उनको मिल नहीं रहा है। वो उनको इसलिए नहीं मिल रहा है क्योंकि हमने यहाँ पे तो एकदम अच्छे से उसको ऐड कर दिया, ये अपने एंड से तो एकदम परफेक्ट है, लेकिन अभी तक हमने Express को ये नहीं बताया कि हम अब पार्शियल्स भी यूज़ कर रहे हैं अपने Express एप्लीकेशन के अंदर। सो उसके लिए सबसे पहले हमें ये करना पड़ेगा, we need to require H B S. So H B S equal to require आपको जाना पड़ेगा एंड एच बी एस को रिक्वायर करना पड़ेगा हैंडल बार्स को।
एक second, control S save and now it's super duper easy. ठीक, इसके नीचे मैं चलता हूँ। हमें पता है क्या करना है, H B S dot we need to register the partial files, this is it. And यहाँ पे मुझे चल के खाली उसका पाथ ऐड करना पड़ेगा, सिंपल। तो सेम यही है पाथ उसका, थोड़ा सा कम जूम कर देता हूँ। व्यूज़ के बदले मुझे यहाँ पे लिखना पड़ेगा इस तरीके से पार्शियल्स, इसको मैं कर लेता हूँ कॉपी एंड यहाँ पे मैं कर देता हूँ पेस्ट। आप खुद ही देख सकते हो गाइस कि कितना सिंपल था ये, दिस इज इट. अब अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ, बूम गाइस, देखो नेब बार का कोड Thapa Technical मन बैकएंड। अब बेस्ट पार्ट पता है क्या, बेस्ट पार्ट ये कि ये जो नेब बार का जो कोड है ना वो बेसिकली उसके अंदर है भी नहीं, वो मैंने तो खाली उसको कॉल किया। कल के दिन अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, मज़ा आ गया, मज़ा आ गया है कि नहीं, क्योंकि मज़ा ही आ रहा है। <laughs> तो इस तरीके से लिखता हूँ एंड अगर अब मैं रिफ्रेश करता हूँ, देखो गाइस एक सेकेंड, और हाँ अब, अब एक और बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट आने वाला, मज़ा आ जाएगा। अब देखो क्या हो रहा है कि अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, ठीक है, देखो ये मेरा ऐप डॉट जेएस है, एक बार मैं कंट्रोल एस सेव करता हूँ, कोड उसको रन कर रहा है, बेसिकली node मॉन उसको वापस से रन कर रहा होता है, रिस्टार्ट कर रहा होता है। लेकिन जस्ट अभी मैंने ये जो मेरा एच बी एस, ये तो पहले था J S, now it's your handle bars that is H B S. अगर कंट्रोल एस सेव कर रहा हूँ, आप देख सकते हो गाइस कुछ नहीं हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, वापस पैकेज डॉट जेसन पे आपको चलना है। यहाँ पे गाइस अब आपको थोड़ा सा ऐड करना पड़ेगा, डेट इज कि एक एक्सटेंशन मुझे ऐड करना है, एक्सटेंशन फ्लैग मैंने ऐड की। जेएस के फाइल को तो आप रन कर रहे हो, लेकिन साथ ही साथ एच बी एस वाले जितने एक्सटेंशन होंगे उसके फाइल को भी आपको रन करना है, सिंपल। अब देखो अब क्या होता है, मैं यहाँ पे चलता हूँ H B S, control S save, अभी कुछ नहीं होगा। लेकिन एक बार देखो गाइस, आपको एक बार क्विट तो करना ही पड़ेगा। अब वापस जब आप उसको रन करोगे, ठीक है, देखो नॉर्मल है, आ गया न्यू, कंट्रोल एस सेव, ये देखो गाइस अब वो हो चुका है। अब अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ तो मज़ा आ गया न्यू, दिस इज इट. हमारा इतना पार्ट कंप्लीट हो चुका गाइस। अब ऑलमोस्ट हमने 50% पार्ट कंप्लीट कर ली है। अब वो घड़ी आ चुकी जो मैं आपको बताने वाला था, क्योंकि हमने सब कुछ देख लिया जो बेसिक था, सब कुछ हमने व्यूज समझ लिए, टेम्पलेट इंजन समझ लिया, हमने पार्सल समझ लिए। अब खाली मुझे स्टेटिक कोड ही चाहिए, ठीक है। सो मैं क्या करता हूँ, लॉगिन को हटाता हूँ, अभी फिलहाल मैं नेब बार को हटा रहा हूँ, फिलहाल मैं अभी पैकेज को हटा रहा हूँ, और ये जो मेरा रजिस्टर डॉट एच बी एस है उसको भी फिलहाल अभी मैं हटा रहा हूँ। खाली इंडेक्स को मैं रख रहा हूँ, क्योंकि मुझे क्या करना पड़ेगा, लॉगिन के अंदर ऑलरेडी ये जो इंडेक्स वाला जो कोड है इसको कॉपी करके मैं यहाँ पे गाइस कंप्लीटली पेस्ट करने वाला हूँ, ठीक है। एंड ये जो रजिस्ट्रेशन वाला जो, एक सेकेंड, नॉट ये वाला रजिस्ट्रेशन, इसके अंदर ये जो रजिस्ट्रेशन वाला जो कोड है उसको कॉपी करके मैं अपने रजिस्टर वाले के अंदर पेस्ट करने वाला हूँ। दिस इज इट गाइस, ठीक है। एंड इसके अंदर जो ये सोर्स नाम का फोल्डर है, सॉरी नॉट सोर्स, पब्लिक के अंदर CSS के अंदर स्टाइल वाला जो कोड है उसको मैं कॉपी करूंगा। मेरा ये जो स्टाइल डॉट CSS है वहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर दूंगा। This is it, ठीक है। Let's see क्या होता है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, अगर रिफ्रेश करता हूँ आप देख सकते हो the particular header could not be found. All right guys, अब भी उनको ये जो हेडर करके वो उनको नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, अपना जो ये मन बैकएंड है उसके अंदर हमारे जो टेम्पलेट्स है उसके अंदर ये जो पार्सल्स नाम का जो फोल्डर है यहाँ पे मुझे एक और न्यू फाइल क्रिएट करना पड़ेगा जिसका नाम है गाइस हेडर, एंड आपको इसको एक्सटेंशन देना पड़ेगा rename dot H B S. This is it. Control S save करता हूँ। अब अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ तो क्या होता है आप देख सकते हो गाइस, अब हमें कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है, ठीक है। चलो ठीक है, एटलीस्ट इतना तो हमें दिखाई दे रहा है। अब मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा एंड that is, इसके अंदर तो कोई कोड है ही नहीं <laughs> तो वो कोड भी तो मुझे चाहिए। सो पार्शियल्स हेडर इसको मैं करता हूँ कॉपी, यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। एंड उसी तरीके से जो मेरा नेप बार होगा, ठीक है, जो पहले वाला, अभी जो न्यू नेप बार है वो नहीं, मेरा जो न्यू नेप बार होगा गाइस, ये सब मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि ये प्योर HTML है, इसमें कुछ भी आपको ऐसा Express, MongoDB, Mongoose से कुछ लेना देना ही नहीं है इसका। तो सिंपली उसको कॉपी की अपने वाले नेप बार पे आता हूँ एंड then paste कर देता हूँ। This is it guys. So हमारा इतना काम हो चुका है। अब अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ सो गाइस अब आप देख सकते हो कि ये मेरा जो पेज है कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है एंड कैनॉट गेट रजिस्ट्रेशन, ठीक है। सो अभी इस पार्ट को मैं हटा देता हूँ, जो है एज it is है। अब बहुत ज़्यादा सिंपल है, देखो कंट्रोल एस सेव कर रहा हूँ। देखो गाइस ये जो मेरा होम पेज है यहाँ पे, ये मेरा होम एंड ये मेरा रजिस्ट्रेशन। रजिस्ट्रेशन पे जब मैं क्लिक करूँगा तो वो बता रहा है कैनॉट गेट रजिस्ट्रेशन वाला पेज, क्योंकि हमारे इसमें रजिस्ट्रेशन करके नहीं, रजिस्टर वाला पेज है, ठीक है। तो आप देख सकते हो ये मेरा होम पेज है, nav bar as it is रहेगा, ठीक है। नेप बार के अंदर ही तो ये हमारा यूआरएल है ना। अब आपको पता चला नेप बार को मैंने ऑलरेडी गेट कर रखा है। सो nav bar dot H B S यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा बेसिकली इतना ही है, home login and registration, home login and then registration. So instead of registration I will go and write register, control S save, refresh करता हूँ, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ तो आप देख सकते हो रजिस्टर है and this is it guys, can not get register. अभी भी ये कैन नॉट गेट रजिस्टर बता रहा है, बट इट्स टोटली फाइन, हमें उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा अभी, क्योंकि अभी CSS का पार्ट तो कंप्लीट हो चुका है। ये जो मेरा हेडर वाला पार्ट है ये गाइस एकदम परफेक्ट है। हाँ, एंड एक चीज़ याद रखो कि जो CSS का कोड है जो हमारे पब्लिक फोल्डर के अंदर था एंड उसके अंदर मैंने एक CSS फोल्डर बनाया, उसके अंदर स्टाइल डॉट CSS है, सॉरी स्टाइल डॉट CSS है कि नहीं, तो उसके कोड को पाना हो ना तो सिंपली गाइस आप व्यूज़ के अंदर जाके भी बहुत ईजीली इस तरीके से सिंपली you know अगर मैं आपको दिखाता हूँ, अब सिंपली जैसे हम नॉर्मल पाते थे C S S forward slash style dot C S S अगर आप लिखते हो तो बहुत ईजिली हमें वो मिल जाता है। सो अगेन इसको मैं क्लोज करता हूँ गाइस, ये वाला जो पार्ट है बहुत ईजिली मैं अब इसको हैंडल कर सकता हूँ, क्योंकि हमने ऑलरेडी आपको याद है मैंने आपको कंप्लीट रेस्टफुल एपीआई बताया था। अब हमें बस वही करना है, गेट करना, अब हमें उस पेज को रीड करना है, you know हमने वो देखा था रीड कैसे करेंगे हम यूजिंग गेट मेथड, तो बहुत ईजिली कर सकते हो क्योंकि वो भी हमें यही बोल रहा है भाई कैन नॉट गेट रजिस्टर। चलो ठीक है, अभी अपना जो app.js है अगेन सोर्स app.js के अंदर आना है। अभी मुझे क्या करना है, हमने ऑलरेडी हमारा जो मेन पेज है उसको तो डिफाइन कर दिया है, इंडेक्स पेज। इसी के नीचे ये ऐप डॉट गेट आपका routes forward slash register comma call back function आपका यहाँ पे इस तरीके से सिंपल। एंड यहाँ पे here we have two objects, request, ठीक है, कॉमा रेस्पॉन्स, एंड इसको एज इट इज रखता हूँ गाइस। अभी मैं यहाँ पे चलता हूँ, देखो मुझे सिंपली क्या करना है, रेस्पॉन्स डॉट रेंडर और रेंडर, यहाँ पे मुझे चलना है, सिंपली उस फाइल का नाम देना है, that is register, register, perfect. इस तरीके से कंट्रोल एस सेव करता हूँ, बाकी कुछ नहीं, इतना ज़्यादा सिंपल था। एंड हाँ, डॉट नहीं होगा यहाँ पे, फॉरवर्ड स्लैश होगा। कंट्रोल एस सेव। अब अगर इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ एंड बूम गाइस, ये देखिए हमारा लॉगिन फॉर्म एकदम रेडी हो चुका है। देखो मेरा लॉगिन फॉर्म एकदम परफेक्ट रेडी है, ठीक है। एक और बार जूम कर देता हूँ, this is it. So guys अब हमें ये देखना है कि यूजर अगर यहाँ पे कुछ भी डेटा फिल करता है तो वो डेटा मुझे कैसे मिलेगा, ठीक है। एंड ये Registration Form मैं आपको दिखाता हूँ, आप इसका बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। ये देखो, अगर मैं आपको लेकर चलता हूँ, मैंने कुछ कहीं यूज़ नहीं किया, मतलब मेरा node मोंगो का दूर दूर तक लेना देना नहीं है इस कोड में। इसमें प्योर बूटस्ट्रैप एंड HTML मैंने यूज़ किया हुआ है, सिंपल। ये देखो नैव बार मैंने यूज़ की, मैंने आपको बता ही दिया था पार्सल्स आप कैसे यूज़ कर सकते हैं। एंड ये मेरा हेडर्स है, headers and partials, you know. Then मैंने बूटस्ट्रैप 4 यूज़ किया। अगर आपको बताऊँ बूटस्ट्रैप 4 क्या होता है, सो बूटस्ट्रैप 4 मैं यहाँ पे चलता हूँ इस तरीके से, बूटस्ट्रैप 4 आप देख सकते हो, here we have our Bootstrap 4। And believe me guys, मैंने बूटस्ट्रैप 4 के ऊपर कंप्लीट वीडियो बनाया। सिर्फ बूटस्ट्रैप 4 क्या, मैंने तो बूटस्ट्रैप 5 के ऊपर भी कंप्लीट वीडियो बना चुका है, तो आप जरूर चेकआउट कीजिएगा उसको, ठीक है। एंड मैंने ये जो सीडीएन लिंक है वो मैंने कॉपी करके ऐड किया हुआ। अगर आप मैं आपको दिखाऊं एकदम बॉटम पे जाके देखिए, ये वही सीडीएन लिंक है जो मैंने यहाँ पे ऐड कर रखा है। एंड ये मेरा CSS का लिंक जो मैंने हेडर के अंदर ऐड करके रखा हुआ है, ठीक है। अभी हेडर को मैं हटा देता हूँ, नैव बार की भी मुझे कोई फिलहाल नीड नहीं है, अभी फिलहाल इतने से ही मुझे मतलब है। एंड हाँ, अब आपको बस इतना याद रखना है कि आप चाहो तो जैसा भी फॉर्म क्रिएट कीजिए, ये CSS मैंने स्टाइल किया हुआ है, ठीक है। अभी फिलहाल मुझे सिर्फ इतने से ध्यान देना इनपुट फील्ड से। एंड एक चीज़ याद रखो, जब भी आप ये फॉर्म क्रिएट कर रहे हो, ठीक है, देखो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, मैंने एक फॉर्म क्रिएट की इस तरीके से। एंड उस फॉर्म के अंदर गाइस बहुत सारे एट्रीब्यूट होते हैं, सो जिसमें से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एट्रीब्यूट है आपका एक्शन। तो मैंने क्या लिख रखा है यहाँ पे, फॉरवर्ड स्लैश रजिस्ट्रेशन। मुझे फॉरवर्ड स्लैश रजिस्ट्रेशन नहीं चाहिए, मुझे चाहिए रजिस्टर, क्योंकि मेरा रजिस्टर वाला पेज है। मैं चाहूँगा कि वो इस पेज पे विजिट करे यूजिंग अ मेथड जिसका नाम होगा पोस्ट। क्योंकि अगर आपको याद होगा, अगर आपने मेरा एक कंप्लीट जो रेस्टफुल एपीआई मैंने आपको बताया था, इसमें बेसिकली हमें कर्ड ऑपरेशन करना रहता है, create, read, update and delete. Create मतलब हमें अपना खुद का डेटा डेटाबेस पे स्टोर करना है, तो उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, पोस्ट मेथड। एंड अभी थोड़ी देर पहले कुछ अगर मुझे रीड करना हो तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं गेट मेथड। तो ये जो मेरा रजिस्टर है, मैंने जहाँ पे ऑलरेडी गेट मेथड यूज़ कर चुका है क्योंकि मुझे रीड करना था। अब मुझे कुछ डेटा पास करना है, ऐड करना है डेटाबेस पे, तो उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, पोस्ट मेथड, सिंपल, ठीक है। एंड बाकी तो सब वही है, input field, text, form control, first name. And अगर आपको फिर भी डाउट आ रहा है ये मैंने क्या लिख दिया, आप बिल्कुल टेंशन मत लो, इसे बहुत ही ज़्यादा सिंपल है क्योंकि इसमें बूटस्ट्रैप के अलावा कुछ है ही नहीं। ये देखो फॉर्म आगे आपका ईमेल आईडी पासवर्ड वही तो है ये, आपका input type, email, form control सब कुछ सेम है, यहीं से मैंने कॉपी पेस्ट किया और बाकी कुछ न्यू नहीं है इसमें। इसी तरीके से मेरा ये आप देख सकते हो ईमेल, आप देख सकते हो मेरा मोबाइल नंबर, फ़ोन बेसिकली, आप देख सकते हो मेरा confirm password, sorry only password. Then आप देख सकते हो मेरा लास्ट नेम का इनपुट फील्ड है। आप देख सकते हो ये जो आ, मैं अगर यहाँ पे लेके चलता हूँ आपको, यहाँ पे जो मेल एंड then female है, ये एट अ टाइम में सिर्फ एक ही पे ही सिलेक्ट कर पा रहा हूँ। उसका रीज़न ये है क्योंकि मैंने उन दोनों का नेम नाम का जो ये एट्रीब्यूट है उसको एकदम सेम रखा है, जेंडर एंड then gender, ठीक है, इसलिए। एंड अगर आप देखते हो यहाँ पे गाइस, ये मेरा क्या है, एज का इनपुट फील्ड, ये मेरा है कंफर्म पासवर्ड का इनपुट फील्ड, ठीक है, सिंपल। एंड हाँ, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, जब आप सबमिट बटन क्रिएट करो, बेसिकली रजिस्ट्रेशन वाला बटन, तो आप देख सकते हो वैल्यू मैंने रजिस्टर्ड दिया है, टाइप आपका सबमिट होना जरूरी है। अब होगा ये कि यूजर अपना डेटा फिल करेगा, ठीक है, यहाँ पे। एंड जब वो रजिस्टर पे क्लिक करता है ना, एंड इस तरीके से अगर आप फॉर्म यूज़ करो, एंड आप देख सकते हो फॉर्म मैंने यहाँ पे क्लोज कर दी है, तो जब वो सबमिट पे क्लिक करेगा तो डायरेक्ट हमारा जो भी डेटा है एंड हमारा जो भी पेज का एक्सेस है वो इस पेज पे चला जाएगा। बेसिकली वो फॉरवर्ड स्लैश रजिस्टर नाम के पेज पे जाएगा यूजिंग अ मेथड जिसका नाम होगा पोस्ट। अब ये कैसे हो रहा है मैं आपको बताता हूँ गाइस, प्रैक्टिकल आपको सारे क्लियर हो जाएंगे। एंड I hope अब आपको पता चल चुका होगा ये सब कैसे हो रहा है सिंपली, ठीक है। देखो एंड हाँ, एक और चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, that is कि आपको हर एक इनपुट फील्ड में गाइस एक एट्रीब्यूट है कंपलसरी जो होना ही चाहिए, and that is your name attribute. आप देख सकते हो नेम में मैंने फर्स्ट नेम, मेरा नेम है ईमेल, यहाँ पे आप नेम देख सकते हो, फ़ोन नंबर, यहाँ पे आप देख सकते हो नेम मेरा पासवर्ड, नेम मेरा लास्ट नेम, यहाँ पे दोनों का नाम सेम है। तो ये भी एक इंटरेस्टिंग टॉपिक है कि मेल या फीमेल यूज़र ने किसको सेलेक्ट की। एंड अगर मैं आपको अपना डेटाबेस दिखाऊं तो हमें पता कैसे चलेगा, ठीक है। फिलहाल एक मेरे पास है एम्प्लॉय रजिस्ट्रेशन, यहाँ पे अगर मैं आपको लेके चलता हूँ तो आप देख सकते हो जेंडर मेल मेल, क्योंकि मैंने खाली मेल ही सिलेक्ट किया क्योंकि मैं तो मेल ही हूँ ना इसलिए, ठीक है। लेकिन वो हमें पता कैसे चलेगा कि मेल या फीमेल, तो वो भी बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक होने वाला है, ठीक है। एंड आप देखोगे तो इसका नाम एज है, कंफर्म पासवर्ड का नाम ये है, सिंपल। इतना मेरा काम हो चुका है। अभी देखो गाइस मुझे क्या करना है कि अब मुझे ये जो पार्ट है, मैंने डेटाबेस तो क्रिएट कर ली, लेकिन मैंने अभी तक अपने ये जो डॉक्यूमेंट है उसको मैंने डिफाइन नहीं किया, उसका जो स्कीमा है मैंने अभी तक वो डिफाइन नहीं की। तो अब भी इसको मैं एज it is रखता हूँ। मुझे अब अपने MongoDB पे जाना पड़ेगा, ठीक है। एंड that is, अभी टेम्पलेट्स को भी साइड में रखता हूँ। मॉडल्स के अंदर मुझे जाना है, न्यू फाइल पे मुझे क्रिएट करनी होगी। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ गाइस सिंपली रजिस्टर्स, ठीक है, रजिस्टर्स डॉट जे एस। आप कुछ भी लिख सकते हो, यूजर रजिस्ट्रेशन या uh, कुछ भी लिख सकते हो गाइस। मैंने खाली रजिस्टर्स, रजिस्टर्स लिख देता हूँ, रजिस्टर्स डॉट जे एस, ठीक है। अभी देखो गाइस यहाँ पे क्या हो रहा है, सिंपली मुझे अब स्कीमा को डिफाइन करना है एंड मैं बहुत इजीली कर सकता हूँ, दैट इज कॉन्स्ट। कॉन्स्ट पहले मुझे मंगूस को रिक्वायर करना पड़ेगा, सो मंगूस स्पेलिंग सही है नहीं है, मंगूस अब परफेक्ट है। और रिक्वायर मैं यहाँ पे चलता हूँ forward slash mongoose, this is it, control S save. अब देखो कॉन्स्ट, अब मुझे क्या करना है, स्कीमा को डिफाइन करना है, ठीक है। And it's super duper easy, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे एम्प्लॉय, ठीक है। आप कुछ भी लिख सकते हो गाइस, ऐसा कुछ नहीं है। Employ schema and S should be capital, basically camel case use कर रहा हूँ, न्यू मंगूस डॉट, एंड आप देख सकते हो गाइस मुझे ऑप्शन आ गया स्कीम, ठीक है, schema sorry, and this is it. आपको क्या करना है, brackets and then curly braces, उसके अंदर अब आपको ये डिफाइन करना होगा आपका ये जो भी है, first name, last name, phone, password, confirm password. So मैं कॉपी कर लेता हूँ यहाँ पे पेस्ट, ठीक है गाइस। अब मैं आपको बताता हूँ, देखो मैं बस मेक श्योर कर रहा था सब कुछ सही है। सो, मेरा जो फर्स्ट नेम होगा it should be a type जिसका होना चाहिए गाइस स्ट्रिंग, ठीक है, जिसका टाइप होगा string, comma it should be required, ये जो फील्ड है ये एकदम रिक्वायर्ड है, सो मैं यहाँ पे कर देता हूँ इसको ट्रू, दिस इज इट, ठीक है। अभी इसी पार्ट को मैं कर लेता हूँ कॉपी, एंड ये क्या है, की वैल्यू पेयर है ना, बेसिकली आपका ऑब्जेक्ट है ये की एंड देन उसकी वैल्यू, कॉमा की, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड इस जगह पे डिलीट करके इसको मैं यहाँ पे इस तरीके से कर देता हूँ paste, and I think guys इसको मैं पूरा डिलीट ही कर देता हूँ, अरे फालतू में झमेला कर रहा है, ठीक है। सिंपली मैं बहुत इजीली लिख सकता हूँ, आप बिल्कुल टेंशन मत लो। अगेन इसको मैं कॉपी करता हूँ, paste, this is it. So guys मैंने, एंड हाँ यहाँ पे आपको कॉलन भी देना पड़ेगा। तो बहुत ईजिली मैंने first name and last name का जो स्कीम है उसको डिफाइन करके ये बताया कि मेरा जो डॉक्यूमेंट होने वाला है डेटाबेस के अंदर, उसमें जो पहला फील्ड होगा वो होगा मेरा फर्स्ट नेम का, जिसकी टाइप होगी string and it should be mandatory कि यूजर उसको टाइप करे, एल्स एरर दे दो भाई, सिंपल। लास्ट नेम के साथ भी सेम वही है, कॉपी करता हूँ कॉमा एंड यहाँ पे उसको मैं पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। Now instead of last name I will go with email, सब कुछ सेम है। यहाँ पे एक, एक और प्रॉपर्टी ऐड करने वाला हूँ, दैट इज यूनिक, क्योंकि ईमेल आईडी तो सबका यूनिक होगा ना, सेम थोड़ी ना होगा, है कि नहीं। सो कॉमा मैं वापस यहाँ पे चलता हूँ दिस टाइम। अब गाइस यहाँ पे मेरे पास होगा वो जेंडर, मेल या फीमेल, टाइप उसका स्ट्रिंग रहेगा, रिक्वायर्ड फील्ड ट्रू ही रहेगा। वापस कॉमा एंड पेस्ट, एक सेकेंड नीचे चाहिए, और ये थ्री कहाँ से आ गया, इसको डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे मेरे पास आएगा गाइस फ़ोन नंबर, उनका फ़ोन नंबर क्या है, again it's a number, so आपको नंबर लिखना है, required should be true. Again guys phone number भी तो हर एक एम्प्लॉय का अलग ही होगा, सेम तो होगा नहीं। So unique, so unique property भी मैंने इस तरीके से डिफाइन कर दी। कॉपी करता हूँ पेस्ट, एक सेकेंड, कॉपी एंड देन यहाँ पे करता हूँ पेस्ट, अगेन मुझे कॉमा देना पड़ेगा। नाउ गाइस मुझे यहाँ पे एज डिफाइन करना है, टाइप नंबर रहेगा, एज को यूनिक की नीड नहीं है, ठीक है, एज सेम हो सकता है बहुत सारे एम्प्लॉय का, छब्बीस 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 पच्चीस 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 कुछ भी हो सकता है। अगेन इसको मैं कर लेता हूँ कॉपी यहाँ पे मैं चल के कर देता हूँ पेस्ट। नाउ गाइस यहाँ पे मेरा जो होगा वो होगा मेरा पासवर्ड, ठीक है, it should be my password. Again इसको मैं कर लेता हूँ कॉपी एंड यहाँ पे कर देता हूँ पेस्ट। नाउ ये जो मेरा लास्ट वाला होगा गाइस वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, that is confirm I R M, ठीक है, स्पेलिंग एकदम सही लिखना, confirm and spelling all right <laughs> wrong, बस मेरे मेरे लिए फिलहाल अभी ये कंफर्म पासवर्ड मैं इस तरीके से लिख रहा हूँ, दिस इज इट, ठीक है। सो मेरा इतना काम हो चुका है, मैंने स्कीमा डिफाइन कर दी है, इसको मैं हटाता हूँ। अभी मुझे क्या करना, with the help of this schema मुझे कलेक्शन क्रिएट करना होगा। डेटाबेस ऑलरेडी मैंने क्रिएट कर दी। Now we need to create, we need to create a collection, we need to create a collection, ठीक है। इसको मैंने कमेंट कर दी। एंड नाउ गाइस सिंपली हमें अब मॉडल को डिफाइन करना है। एंड अब यहाँ पे जो मैं लिखने जा रहा हूँ ना गाइस, ये बेसिकली हमारा एक क्लास है, ठीक है। सो मुझे आर क्या, आई मीन मेरा जो फर्स्ट लेटर होगा it should be capital. So मैं यहाँ पे लिख देता हूँ रजिस्टर एंड मुझे लिखना पड़ेगा एक second equal to new. Again मुझे एक सेकेंड यहाँ पे मैं ये माइनस साइन नहीं चाहिए, मुझे इक्वल टू साइन चाहिए। मॉन्गूस डॉट सिंपली देखो guys it's super duper easy, that is model. And मुझे यहाँ पे अब अपने कलेक्शन का नाम देना है। कलेक्शन मतलब क्या होता है, देखो एम्प्लॉय रजिस्ट्रेशन मेरा डेटाबेस का नाम है, उसके अंदर जो कलेक्शन है वो रजिस्टर्स है एंड उस कलेक्शंस के अंदर मल्टीपल डॉक्यूमेंट्स है। तो ये जो रजिस्टर है उसी तरीके से मुझे यहाँ पे चाहिए। एंड आप जब भी कलेक्शन का नाम दोगे guys it should be in a singular form and जी हाँ सिंगुलर पे ही होना चाहिए एंड इसका जो फर्स्ट लेटर होगा वो कैपिटल में होना चाहिए, रजिस्टर। तो बिहाइंड द सीन गाइस वो आपका रजिस्टर्स हो जाएगा, मतलब प्लूरल में हो जाएगा, ठीक है। एंड आपका जो स्कीमा है जो आपने यहाँ पे डिफाइन किया उसको कॉपी करो, यहाँ पे आप उसको कर दीजिए paste. This is it guys, इतना ही करना था। अब आपको इसको एक्सपोर्ट करना है। So module dot exports equal to आपको ये जो है रजिस्टर बेसिकली उसको पास कर देना है। दिस इज इट, हमारा काम हो चुका है। सो गाइस हमारा ये जो मॉडल्स वाला जो पेज था वो भी हमारा काम हो गया। तो मैंने किसको एक्सपोर्ट करवाया, ये वाले पार्ट को, ठीक है, कॉपी एंड इसको भी अब मैं कर देता हूँ क्लोज। रजिस्टर जो है इसको भी फिलहाल के लिए अभी मैं क्लोज कर देता हूँ। मुझे क्या करना पड़ेगा गाइस, अब मुझे main app dot JS file पे आना है। मुझे ये जो मॉडल्स अभी जस्ट मैंने जो क्रिएट की, अब मुझे उसको गेट करना है, बेसिकली रिक्वायर करना है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, ठीक इसके नीचे डेटाबेस के नीचे देखो कैसे कॉन्स्ट रजिस्टर इक्वल टू एक सेकेंड रिक्वायर, ठीक है, देखो double quotes dot forward slash के अंदर मॉडल्स फॉरवर्ड स्लैश के अंदर रजिस्टर्स। दिस इज इट, मेरा काम हो गया। अब देखो इसको मैं कॉपी करता हूँ एंड आपको मालूम ही है गाइस कि जब भी हम इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है, हमारे रजिस्ट्रेशन फॉर्म पे जब हम क्लिक करेंगे, कहाँ गया मेरा <laughs> रजिस्ट्रेशन वाला फॉर्म, यहाँ पे, ठीक है, देखिए थोड़ा सा कम जूम कर देता हूँ एंड that is देखो जब भी मैं इस तरीके से इसको करूँगा क्लिक तो मेरा जो पेज है डायरेक्टली वो इस पर विजिट करेगा, इस वाले रूट पे, that is forward slash register. लेकिन जो मेथड होगा वो होगा पोस्ट। सो पोस्ट रिक्वेस्ट की मदद से वो इस रूट को करेगा विजिट। तो मुझे पोस्ट रिक्वेस्ट की मदद से इस रूट पे मुझे अपना कोड लिखना है जिससे कि यूजर ने जो भी टाइप की वो मेरे डेटाबेस पे स्टोर हो जाए। एंड गाइस अब मुझे पता कौन सा कोड लिखना है, मुझे अब ये वाला कोड लिखना है। I don't know आप में से कितनों ने नोटिस किया होगा कि ये जो रेस्टफुल एपीआई ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि रेस्टफुल एपीआई में हमने कर्ड ऑपरेशन परफॉर्म की थी जिसमें से जो आर वाला है C R U D R में रीड करना था वो हमने तो देख ली, बट जो सी था रिप्रेजेंट करता आपको क्रिएट, तो मुझे वही डिटो कोड अब यहाँ पे मुझे लिखना है। तो मैं चाहूँ तो डायरेक्टली उसको कॉपी पेस्ट कर सकता हूँ, लेकिन मैं वो नहीं करूँगा क्योंकि मुझे मालूम है फिर आप लोगों को डाउट आ जाएगा वहाँ पे, ठीक है। तो मैं पूरा कंप्लीट करके आपको बताने वाला हूँ, लेकिन फिर भी गाइस मैं बस इतना एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, इस वीडियो को ना एक बार जरूर देखिए। एंड ये वाला जो वीडियो वेब डेवलपमेंट प्रोजेक्ट वाला, ये दो वीडियो को अगर आपने देख लिया ना, एक जो डाउट रहता है ना, भले ही टाइम थोड़ा लंबा है, लेकिन जो एक मन में जो एक डाउट घूमता रहता है, अरे कैसे हो रहा होगा, node और मोंगो कैसे कनेक्ट हो रहे हैं, वो node मोंगो हमारे HTML फॉर्म के साथ कैसे कनेक्ट हो रहा है, वो सब आपके डाउट क्लियर होने वाले हैं गाइस, ठीक है। ऑलराइट, मैं अब यहाँ पे चलता हूँ। देखो अभी ये क्या है, सेम ये भी तो वही है ना, मैं रजिस्टर को ही कॉल कर रहा हूँ, रजिस्टर रूट को, लेकिन using a get method, but this time मुझे सेम यही पार्ट चाहिए but with the help of post. अब मुझे यहाँ पे पोस्ट जो रिक्वेस्ट है वो करना है। एंड ये क्या गाइस, कॉल ऑपरेशन में आपको हमने आपको याद है create a new user in our database, simple ये वही पार्ट है गाइस जो हमने पोस्ट देखा था कॉल ऑपरेशन में कितनी इजीली, ठीक है। इतना मेरा काम हो चुका है। अभी मुझे क्या करना है, request and response as it is है ये, अभी इसको फिलहाल मुझे नहीं चाहिए फिलहाल अभी के लिए। देखो guys now it's super duper easy. अभी मुझे ये जो मेरा फाइल है ना गाइस, इसको मुझे एसिंक वाला फंक्शन करना है। <laughs> आई मीन मेरा ये जो फंक्शन है इसको मुझे एसिंक फंक्शन क्रिएट करना है। सो एसिंक मैंने ऐड कर दी, सिंपल, ठीक है। बस मेरा एसिंक फंक्शन बन गया क्योंकि हमें ये प्रॉमिस रिटर्न करेगा अभी थोड़ी देर में, ठीक है। तो देखो गाइस कैसे करना है। एंड जब भी आप एसिंक फंक्शन यूज करते हो, go with try and catch method, ठीक है। एंड यहाँ पे बहुत ईजिली आप लिख सकते हो that is response dot status, मैं लिख देता हूँ फिलहाल अभी के लिए, एंड that is your 400, ठीक है, डॉट एंड आपको जो सेंड करना पड़ेगा यहाँ पे सेंड, एंड सिंपली गाइस आप चाहो तो सेंड करो, नहीं तो एज इट इज रहने दो, वो एरर आप इस तरीके से पास कर सकते हो। ये कैच ने कैच की, वो एरर यहाँ पे थ्रो हो जाएगी, ठीक है। अब ट्राई के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट काम आएगा। देखो गाइस सबसे पहले तो ये नाउ सबसे पहले गाइस मुझे मालूम है आपके माइंड में एक डाउट आ रहा है, एंड सिर्फ आपके नहीं यार मेरे माइंड में भी वो डाउट था कि ये कि अगर यूजर यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम ऐड कर रहा है तो मुझे वो यहाँ पे मिलेगा कैसे, यही सोचने वाली बात है। एंड अगर आपको याद होगा मैंने अपने इस वाले वीडियो में आपको मैंने पोस्टमैन के थ्रू बताया था सब कुछ, है कि नहीं, बट अभी तो मैं वो पोस्टमैन यूज नहीं कर रहा हूँ, है कि नहीं। तो अब मैं कैसे करूँ गाइस, मतलब कैसे होगा आप मुझे बताओ, सोचो you know. चलो ठीक है गाइस, अब बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, देखिए मैं आपको बताता हूँ कैसे होगा। देखो सिंपली अगर मैं चलता हूँ यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग ठीक है। एंड यहाँ पे पता है मैं क्या करूँगा, देखो गाइस हमने ऑलरेडी पोस्टमैन के टाइम में देखा था रिक्वेस्ट डॉट बॉडी एंड हमें सारे डेटा मिल रहे थे। बट दिस टाइम मैंने आपको एक चीज़ बताया थोड़ी देर पहले ही कि जब भी आप फॉर्म क्रिएट करोगे तो हर एक इनपुट फील्ड में एक एट्रीब्यूट बहुत ही मैंडेटरी है, मस्ट है, होना ही चाहिए, and that is your name attribute. तो नेम में आप जो भी लिखोगे उसको मैं कॉपी कर रहा हूँ एंड अगर आप मुझे इस फील्ड की वैल्यू चाहिए तो देखो मैं क्या लिखूंगा बहुत easily, request dot body dot and उस इनपुट फील्ड में जो मैंने नेम एट्रीब्यूट में जो मैंने वैल्यू पास की है उसका नाम अगर मैं लिख देता हूँ, ठीक है, कंट्रोल एस सेव करता हूँ तो गाइस अभी तो फिलहाल कुछ दिखेगा नहीं, लेकिन अब मैं आपको बताता हूँ। देखो अब मैं यहाँ पे चलता हूँ, खाली मैं वी I N O D Vinod लिखता हूँ एंड अब अगर मैं रजिस्टर पे क्लिक कर देता हूँ गाइस आप देख सकते हो कि मुझे कुछ भी नहीं मिल रहा है यहाँ पे। लेकिन अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ सो गाइस मुझे बेसिकली <laughs> यहाँ पे भी कुछ नहीं मिल रहा है। एक काम करते हैं, मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, रेस्पॉन्स डॉट सेंड एंड मैं सिर्फ वो request dot body dot first name, ठीक है, कंट्रोल एस सेव करता हूँ। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ वापस, इसको रिफ्रेश करता हूँ, ठीक है। मैं एक सेकेंड, बहुत ही जूम हो रखा है ये, यहाँ पे मैं चलता हूँ विनोद एंड अगेन रजिस्टर पे क्लिक करता हूँ गाइस, आप देख सकते हो मुझे एम्प्टी डेटा मिल रहा है। सो गाइस अभी वो हमें आउटपुट क्यों नहीं आ रहा है, मैं आपको एक रीज़न बताता हूँ, ठीक है। देखिए इससे पहले ये जो मेरा वीडियो, अभी तक हम जो भी वीडियो देख रहे थे रेस्टफुल एपीआई में, मैं पोस्टमैन को यूज़ कर रहा था एंड पोस्टमैन में हम जो भी डेटा रिक्वेस्ट डॉट बॉडी के थ्रू गेट कर रहे थे उसके लिए मैं एक कोड लिख रहा था, अगर आपको याद होगा। And that code is simply, मैं अगर इस जगह पे चलता हूँ एकदम यहाँ पे, ठीक है, आ, एक काम करता हूँ टॉप पे ही चल देता हूँ। इस जगह पे मैं क्या लिखता था, ऐप डॉट यूज़, ठीक है। मैं चा-, चाहता था मेरे Express एप्लीकेशन को ये बताना कि भाई मुझे जेसन, आ, को यूज़ करना है अपने इस कोड के अंदर, तो इस तरीके से app express dot JSON file को मैं कॉल करता था एंड अगर मुझे वहाँ से जेसन फाइल मिल रहा तो Express एप्लीकेशन उसको हैंडल कर देता था, ठीक है। अभी मैं सिर्फ इतना लिखता हूँ, एक बार चेक करता हूँ कोई एरर नहीं है। मैं यहाँ पे वापस चलता हूँ, इसको रिफ्रेश करता हूँ, एक सेकेंड मुझे बैक जाना पड़ेगा, रिफ्रेश करता हूँ, विनोद पे क्लिक करता हूँ, रजिस्टर पे क्लिक करता हूँ। सो गाइस दिस टाइम आप देख सकते हो हमें कुछ भी डेटा नहीं मिल रहा है, लेकिन एक चीज़ हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है एंड that is undefined. अब ये अनडिफाइंड पता है क्यों मिल रहा है? ये हमें इसलिए मिल रहा है क्योंकि हमने ये जो कोड लिखा, ठीक है, कहाँ गया <laughs> ये, ये वाला कोड, ये बेसिकली पोस्टमैन के लिए एकदम परफेक्ट था। पोस्टमैन अगर यूज़ कर रहे होते तो ये हमें आउटपुट दे चुका होता था, लेकिन दिस टाइम अब हम एक स्टेप और फर्दर जा चुके हैं। सिर्फ पोस्टमैन नहीं भाई, मैं तो अपना खुद का एक लाइव, you know, मेरा खुद का एक HTML पेज है अब, जो कि बेसिकली अभी हम हैंडल बार्स के थ्रू कर रहे हैं, उसके अंदर एक फॉर्म है एंड फॉर्म के अंदर जो भी लिखा है अगर उसको आपको गेट करना है तो आपको यहाँ पे एक और कोड लिखना पड़ेगा एंड that is बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। अब आपको लिखना पड़ेगा ऐप डॉट यूज, सिंपली यहाँ पे जाना पड़ेगा express dot U R L encoded and then again guys आपको क्या करना पड़ेगा, आपको square brackets curly braces and here you have to write extended, ठीक है, एक्सटेंडेड आपको फॉल्स कर देना है। इसका गाइस अब एक सिंपल मतलब बस इतना ही है कि हमारा ये जो फॉर्म के अंदर मैं जो भी डेटा लिख रहा हूँ आप उसको मैं गेट करना चाहूँगा।
आप उसको अनडिफाइंड नहीं दिखा सकते, सिंपल, ठीक है। अब अगर मैं कंट्रोल एस सेव करता हूँ, वापस से क्लिक करता हूँ एंड बूम गाइस, अब मुझे विनोद मिल रहा है। यहाँ पे भी अगर मैं चलता हूँ विनोद मिल रहा है। कैसा लगा आपको? <laughs> झटका लगा कि नहीं गाइस? मतलब एक ऑसम वाला दिमाग की घंटी बजेगी नहीं गाइस, यही है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट। एंड I know आप में से बहुतों को इसी का ही वेट था तब से गाइस, है कि नहीं? लेकिन यहाँ तक पहुँचने के लिए भी हमें कितना कुछ करना पड़ा, हमने कितना कुछ कोड लिखा है कि नहीं। सो गाइस अब जैसे ही मैंने विनोद के लिए किया, अब मुझे वो सब इन सब के लिए करना होगा, ठीक है। तो देखो it's again super duper easy. मैं क्या करता हूँ यहाँ पे सबसे पहले इसको लिखने से बेटर मुझे गाइस पहले तो ये चेक करना है कि वो जो पासवर्ड है वो सेम है या नहीं। सो कॉन्स्ट, एक सेकेंड, मुझे अब एक और चीज़ देखना पड़ेगा, कहीं वो मेरा you know database है वो तो क्रिएट नहीं हो गया। एंड ऑल राइट गाइस, आप देख सकते हो मेरा डेटाबेस क्रिएट हो चुका ऑटोमेटिक। यूट्यूब रजिस्ट्रेशन रजिस्टर्स, फिलहाल इसके अंदर कोई डेटा नहीं है, कलेक्शन भी मेरा क्रिएट हो गया। देखो रजिस्टर्स, याद है मैंने क्या लिखा था यहाँ पे? मैंने यहाँ पे तो खाली, अगर मैं आपको लेके चलता हूँ रजिस्टर्स के अंदर खाली क्या लिखा था, रजिस्टर, लेकिन यहाँ पे क्या हो गया वो रजिस्टर्स। तो ये है आपका प्लूरल वाला फॉर्म, ठीक है। इसको मैं हटाता हूँ, यहाँ से मैं अब चलता हूँ। देखो now guys it's super duper easy कि आपको पता चल गया वो डेटा मुझे कैसे मिल रहा है। तो मुझे ये पहले ये चेक करना पड़ेगा कि ये दो पासवर्ड ये दोनों सेम है या नहीं। सो कॉन्स्ट मैं यहाँ पे चलता हूँ, पासवर्ड स्पेलिंग एकदम सही होना चाहिए, मैं बाकी कुछ नहीं जानता, स्पेलिंग सही होना चाहिए। एंड मैंने ये रॉन्ग लिखा हुआ है पहली बात तो। पासवर्ड इक्वल टू गाइस देखो रिक्वेस्ट डॉट बॉडी, ठीक है, dot and then password, control S save. इसे कोई मैं करता हूँ कॉपी, यहाँ पे कर देता हूँ पेस्ट। एंड यहाँ पे अगर आपको याद होगा हमारा नाम जो भी है वो है बेसिकली आपका सी पासवर्ड दे रहा हूँ मैं यहाँ पे, इसको मैं दे देता हूँ सी पासवर्ड। लेकिन अभी यहाँ पे जो नाम आएगा गाइस वो डिट्टो वही होना चाहिए जो हमने यहाँ पे अपने आई मीन डिफाइन कर रखा है, डैट इज ये वाला कंफर्म पासवर्ड। इसको फिलहाल हटाता हूँ, यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, दिस इज इट. सो मुझे पासवर्ड एंड कंफर्म पासवर्ड मिल गया है, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, इफ अगर मेरा ये जो पासवर्ड है if it is equal to and triple equal to use करना है ताकि उसका डेटा टाइप जो है उसको भी हम चेक कर सके, and if it is equal to then ही हम अपना ये जो सोर्स कोड है, आई I mean mean, मेरा जो भी यूजर का डेटा है उसको मैं स्टोर करना चाहूँगा अगर ये मैच करता है तो, ठीक है। इट्स सुपर डुपर ईजी, ठीक है। एल्स मैं सिंपली आपको याद है एक एरर देना चाहूँगा एंड दैट इज मैं बहुत ईजिली दे सकता हूँ, रेस्पॉन्स डॉट सेंड, यहाँ पे मैं लिख दूंगा पासवर्ड्स आर नॉट मैचिंग, ये गाइस खाली दिखाने के लिए आर नॉट मैचिंग, ठीक है, सिंपल। कंट्रोल एस सेव, अब कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ एज इट इज. एंड ये मैं बहुत इजीली अभी भी दिखा ही सकता हूँ वैसे तो, वन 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 अगर मैं रजिस्टर करता हूँ, देखो guys password are not matching, क्योंकि वो इसके अंदर गया, उसने पासवर्ड बोथ ये वाला जो फील्ड था हमारा ये एंड ये वाला फील्ड का डेटा को गेट की एंड चेक किया, अगर वो नहीं है, ऑब्वियसली नहीं था वो, तो उसने पासवर्ड आर नॉट मैचिंग, मतलब ये मेरा एकदम परफेक्ट वर्क कर रहा है। सो देखिए गाइस अगर अब वो पासवर्ड मैच कर जाता है तो मुझे ये सभी डेटा को गेट करना है एंड अपने डेटाबेस में उसको मुझे यहाँ पे उसको मुझे स्टोर करना है, ठीक है। मैं बहुत ईजिली कर सकता हूँ अब तो यार, बहुत ज़्यादा सिंपल है। दैट इज आपको सिंपली लिखना पड़ेगा इस तरीके से। देखो गाइस कॉन्स्ट मैं यहाँ पे लिख देता हूँ रजिस्टर रजिस्टर, ठीक है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एम्प्लॉय, एम्प्लॉय आप कुछ भी लिख सकते हो गाइस, एम्प्लॉय। एंड अगर स्पेलिंग रॉन्ग हो रहा तो गाइस आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा, क्योंकि मतलब भी नहीं है हमें उससे अभी, ठीक है। अभी यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आ जाता है कि अब आप कैसे डेटा को स्टोर करोगे अपने डेटाबेस पे। सिंपल है, न्यू, एंड हमने ऑलरेडी इसको देखो गाइस रजिस्टर जो है उसको मैंने ऑलरेडी गेट कर चुका है, ठीक है। इसको मैं करता हूँ कॉपी, न्यू पेस्ट। बेसिकली ये मेरा मॉडल है, मेरे को स्क्वायर ब्रैकेट्स नॉट here, यहाँ पे square brackets and then curly braces. अब बस पता है मुझे क्या करना है, मुझे ये जितने भी मेरे डेटा है, ठीक है, जब सपोज यहाँ पे अगर मैंने आपको जो डिफाइन करके दिखाया था रजिस्टर, ये जो है मेरा first name, last name, email, तो अब इन सबको जैसे यहाँ पे फर्स्ट नेम है देन लास्ट नेम है, एज इट इज़ मुझे कॉपी करना है, यहाँ पे आना है नॉट हेयर पे, यहाँ पे आना है पेस्ट, यहाँ पे मुझे ये वाला कोड लिखना पड़ेगा। देखो रिक्वेस्ट डॉट बॉडी डॉट, यहाँ पे मुझे लिखना पड़ेगा इस तरीके से first name, and this is it guys, इतना ही मुझे करना और कुछ नहीं। एंड इसका कोड ऑलरेडी मेरे पास है, सो गाइस मैं यहाँ पे जल्दी से चलता हूँ, यहाँ पे मैं इसको चिपका देता हूँ इस तरीके से, एंड सिर्फ यहाँ पे चिपकाता हूँ क्योंकि ये वाला पार्ट ऑलरेडी मैंने लिख चुका है एंड ये वाले पार्ट की मुझे कोई नीड नहीं है, है कि नहीं। सो, इस तरीके से मैं रख देता हूँ एंड ऑसम गाइस, अब ये हमें ऑसम दिख रहा है, this is it. So first name, last name, email, gender, phone, age, password and then confirm password. And ये ऑलरेडी ये तो है। चाहो तो गाइस ये जो पार्ट है अब इसके लिए मैं अगर ये ना भी लिख के अगर मैं सिंपली पासवर्ड लिख दूंगा तो भी मेरा काम हो जाएगा। And if both are same तो मैं अगर कुछ भी ना लिखूँ तो भी मेरा काम हो जाएगा, लेकिन मैं फिलहाल अभी वो नहीं करने वाला। इसको कॉपी करता हूँ, मैं यहाँ पे इसको एज इट इज़ रख देता हूँ, ठीक है। एंड आपको पता चल ही चुका होगा क्योंकि गाइस बहुत औसम है ये। दिस इज इट, इतना मेरा काम हो चुका है एंड ये बहुत ईजिली अब हमारे डेटाबेस पे स्टोर हो जाएगा। हाँ, लेकिन सिर्फ इतना लिखने से नहीं होगा, मुझे अब इसको सेव करना है। मैंने डेटा सारा गेट कर लिया है, मुझे इसको अपने डेटाबेस पे सेव करना है। सो कैसे होगा, देखो कॉन्स्ट, ठीक है, डायरेक्टली कॉन्स्ट नहीं लिखता। देखो ये जो मैंने लिखा है register employee dot save and this is it. अब ये जो है गाइस अगेन ये प्रॉमिस हमें रिटर्न कर रहा होता है, इट मीन्स कि फ्यूचर में हम ये डेटा देने वाला है, ठीक है। सो उसके लिए हमें वेट करना पड़ेगा। सो फाइनली ये सिंक अवेट वाला पार्ट आपका आ गया। यहाँ पे मैं चलता हूँ इस तरीके से कॉन्स्ट एंड इसका जो डेटा होगा गाइस उसको स्टोर करके मैं रख देता हूँ एंड इस तरीके से अब मैं लिख देता हूँ रजिस्टर, ठीक है। इस तरीके से रजिस्टर मैंने लिख दी। अब बहुत ईजिली रेस्पॉन्स डॉट स्टेटस, क्योंकि गाइस अगर आप कुछ क्रिएट कर रहे हो इट मीन्स 201 का स्टेटस कोड आपको देना पड़ेगा। एंड यहाँ पे सिंपली गाइस अगर ये क्लियर हो जाता है तो मैं डायरेक्टली इंडेक्स फाइल को कॉल करने वाला हूँ इस तरीके से रेस्पॉन्स डॉट रेंडर एंड मेरा इंडेक्स फाइल, एल्स वो एरर आ जाएगा। दिस इज इट, इतना ही करना था। अब देखो गाइस मैं आप यहाँ पे नाम फिल कर लेता हूँ एंड एज में लिख देता हूँ 26, पासवर्ड देखो T H A P A यहाँ पे मैं चलता हूँ T H A P A, the moment मैं क्लिक करता हूँ so three two one and boom guys. अब आप देख सकते हो गाइस मुझे यहाँ पे कुछ नहीं आया। अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ यहाँ पे भी कुछ नहीं आया, it means हमारे डेटाबेस पे भी कुछ नहीं गया होगा। फिर अगर मैं refresh, all right guys, all right guys, ये देखिए awesome, first name Vinod, last name Thapa, email, gender, phone. कैसा लगा आपको, है कि नहीं गाइस? देखो हमारे डेटाबेस पे डेटा आ गया एंड यहाँ पे ये जो खाली पेज मुझे दिख रहा है ना, उसका रीज़न क्या है वो पहले तो मैं देख लेता हूँ। लेकिन जो आपके माइंड में डाउट था कि कैसे हम डेटा स्टोर कर सकते हैं डेटाबेस पे, वो तो हो गया। ये देखो गाइस डेटा स्टोर हो गया कितनी ईजिली, है कि नहीं? लेकिन गाइस फिर भी ये फॉरवर्ड स्लैश रजिस्टर पेज पे ही क्या कर रहा है, क्योंकि अगर हमारा ये सक्सेसफुल हो जाता है रजिस्टर और वेट रजिस्टर एम्प्लॉय डॉट सेव हो गया था एंड then मैंने सिंपली क्या किया रिस्पॉन्स डॉट स्टेटस दो सौ एक एंड वो एरर क्या गाइस आप देख सकते हो 400 बैड रिक्वेस्ट। देखा यही है इसका ऑसम पार्ट, वो यहाँ पे भी चला गया। अब देखो गाइस क्या हुआ एक्चुअल में, हुआ ये कि मैंने जब रेंडर इंडेक्स लिखा ना, आपको मालूम है अगर मैं जब भी रेंडर कर रहा था डबल कोट्स, ये देखो यहाँ पे भी डबल कोट्स है, तो मैं बस खाली डबल कोट्स, एक सेकेंड यहाँ पे नहीं, इस जगह पे, इस जगह पे खाली मुझे डबल कोट्स देना था। दिस इज इट. अब मैं वापस यहाँ पे चलता हूँ। सो देखिए गाइस अभी मैं वन टू लिख देता हूँ एंड यहाँ पे वन टू थ्री एंड देखो अभी फिलहाल पासवर्ड मैच नहीं करेगा। सो आप देख सकते हो पासवर्ड आर नॉट मैचिंग. वापस बैक चलता हूँ, ठीक है। अभी ये जो कोड है एज इट इज इसको मैं रख रहा हूँ एंड पासवर्ड अब मैं एकदम परफेक्ट लिखता हूँ one two three and again अब मैं रजिस्टर करता हूँ। आप देख सकते हो गाइस मुझे एक एरर आ गया एंड वो स्पेशली बता रहा है क्योंकि हमने वैलिडेशन ऐड कर रखा है जहाँ पे बता रहा है ये जो फ़ोन नंबर है वो यूनिक नहीं है, ये जो फ़ोन नंबर है। एंड अगर यहाँ पे भी अगर आपको लेके चलता हूँ सो गाइस आप देख सकते हो both phone number are same, ये जो दोनों फ़ोन नंबर्स थे गाइस वो सेम है, यहाँ पे आप बहुत क्लियरली देख सकते हो, है कि नहीं। सो ये है ना ऑसम गाइस। अब सिंपली मैं क्या करता हूँ, सिंपली उस फोन नंबर को गाइस यहाँ पे मैं थ्री कर देता हूँ, ठीक है। एंड सिंपली पासवर्ड अब मैं सेम रखूंगा one two three one two three and register click करता हूँ, बूम गाइस देखिए मैं अपने होम पेज पे आ गया, परफेक्ट। मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ, इसको अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ, बूम गाइस देखिए मेरा रजिस्ट्रेशन भी फिल हो गया एकदम परफेक्टली। जो मैंने डेटा फिल की थी वो डेटाबेस पे भी स्टोर हो गया, मेरे होम पेज पे भी आ गया एंड रजिस्ट्रेशन पार्ट भी कंप्लीट। एंड कितनी ईजिली अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ सब कुछ एकदम परफेक्ट, आप देख सकते हो कोई एरर नहीं। ऑलराइट गाइस, तो आज इस वीडियो के लिए इतना ही एंड I really hope आपको वीडियो बहुत पसंद आएगा, क्योंकि गाइस आज इस वीडियो में हमने सब कुछ एकदम स्क्रैच से देखा। आपका जो एक मेन डाउट था कि रजिस्ट्रेशन फॉर्म बनाओ, लॉगिन फॉर्म बनाओ, गाइस मैंने आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म बना के भी डेटा को गेट करके भी स्टोर करके भी आपको मैंने दिखा दी। सो गाइस अब हम नेक्स्ट वीडियो में ये देखेंगे कि अब हम लॉगिन फॉर्म कैसे क्रिएट कर सकते हैं एंड वंस वो लॉगिन हो जाता देन गाइस हम बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट देखेंगे, दैट इज Node JS में ऑथेंटिकेशन हम कैसे कर सकते हैं, बेसिकली इसको हम मोर सिक्योर कैसे कर सकते हैं, अपने पासवर्ड को सिक्योर कैसे कर सकते हैं, वो गाइस अब हम धीरे धीरे देखेंगे। लेकिन ये वीडियो देख के आपकी उम्मीदें जरूर जगी होगी, क्योंकि गाइस अब आप बहुत इजीली कंप्लीट वेबसाइट क्रिएट कर सकते हो using Node JS and database में MongoDB को ऐड करके। सो गाइस आपको वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताना, मुझे बहुत खुशी होगी। एंड बताना चाहूंगा गाइस अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी यूजफुल लगा इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, अपने सभी दोस्तों को सारे सोशल नेटवर्किंग साइट्स, आपके व्हाट्सएप, आपके फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका व्हाट्सएप ग्रुप है, वहाँ पे जरूर शेयर कर दीजिएगा। एंड गाइस बताना चाहूँगा मैं डेली ऐसे ऑसम वीडियोस अपलोड करता रहता हूँ। आप ही के लव एंड सपोर्ट से गाइस हमने 2 लाख सब्सक्राइबर तो कंप्लीट कर लिया है। अब हमारा नेक्स्ट टारगेट 3 लाख सब्सक्राइबर है। जी हाँ गाइस, सो अभी तक अगर आपने मेरे चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ गाइस सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। एंड कुछ भी डाउट हो तो बेफिक्र होकर नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपकी जरूर हेल्प करूंगा। So till then guys, thank you so much, take care.
一江水弯弯。